है इंडियन डिफेंस सर्विसेज ज्वाइन करने का?
अब आपके कंधे पर सितारों की जिम्मेदारी है हमारी।
Join online venture defence now.
Join online ventures defence now.
Hello my dear students, very good morning, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? और बेटा होली की बात हो, रंगों की बात ना हो तो ऐसा कैसे हो सकता है, सही है ना? ठीक है, तो जल्दी से आ जाओ बेटा, आज का आपका होली स्पेशल सेशन आपके सामने, और आज हम पूरी कोशिश करेंगे आपको सारे रंगों से, मतलब बिल्कुल एकदम सारे रंग लगा के भेजेंगे, चाहे वो आ, बेटा रेड हो, पिंक हो या येलो हो, हर रंग आपको लगाया जाएगा, चाहे वो ग्रीन कलर ही क्यों ना हो। तो बस फटाफट सब लोग लाइव आ जाओ, शुरू करते हैं session. Good morning, good morning, good morning. हर रंग में नहला नहला के आपको भेजा जाएगा और हर रंग के साथ बेटा उस रंग की बहुत सारी बातें होंगी। <laughs> Thank you, thank you, thank you Satyam Kumar. Anjali Kumar कैसे हैं? अंजलि कुमारी कैसे हैं बेटा? Mahendra Singh good morning, good morning. तो जल्दी से सब लोग लाइव आ जाओ और शुरू करते हैं आज रंगों की बात online benchers के साथ। तो good morning, good morning Mahendra Singh, good morning, good morning. तो बच्चों ये है, देखो होली पे हम क्या कर सकते थे बेटा, बिल्कुल सीधी सी बात है ना कि अगर होली पे हम बात करें तो हम कलर्स की ही बात कर सकते हैं, ठीक। अब हम सोचें कि होली स्पेशल है तो कुछ मुहावरे पढ़ लेते हैं, एक बड़ा सेशन बना लेते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा होगा कि क्यों ना हम रंगों से ही कुछ चीज़ें सीख लें कि जो रंग हैं बेटा वो कैसे हैं। Okay, good morning Mohan Sharma, good morning, good morning. English के सुनहरे रंगों के <laughs> बना बनाने वाले, बहुत बढ़िया बेटा। So on this way to home and watching this session, बहुत अच्छे, बहुत ऑन द वे हो बेटा, बिल्कुल। हम भी बस ये वेट करें जल्दी से ये सेशंस कंप्लीट हो जाएं और हम भी बेटा घर निकल जाएं, ठीक है। आज के बस कल के सेशन, अब देखो मैं आपको बताऊं वोकैब लैडर भी आपको जो होगा बेटा, कल कोई टेस्ट नहीं है, अब हम बस वेंसडे शुरू करेंगे, ठीक, क्योंकि सब लोग बेटा बिजी हैं, एक क्लास लगा के भी क्यों हम थोड़ा सा भी अपना टाइम वेस्ट करें। जब फेस्टिवल है तो हमें उसे पूरे मन से एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ के लिए समय होता है, बात समझे भाई। कहाँ कहावत है ना बेटा इंग्लिश में, work while you play, work play while you play, this is the way to be happy and the gay. तो बिल्कुल सही बात है बेटा, अगर आप बात करते हैं तो आप तभी काम करें जो हर काम करने का एक समय निश्चित कर लो, ठीक है। आज की होली अमित सर के साथ, बिल्कुल बेटा, तो शुरू करता हूं आज की होली। आ, आज हमारा बेटा idioms and phrases Holi special. अब आप देखो कि मैं मतलब I am really thankful to all my team बेटा, उन सारे लोगों के लिए मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ जिन्होंने इस सेशन को इतना क्रिएटिव बनाने में अपनी पूरी जान लगा दी।
गुलाल का रंग मतलब I should be thankful that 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 credit not goes to me बेटा। मेरे पास सिर्फ शब्द थे, ठीक है, उन शब्दों को इतना सुंदर इतना सुंदर सजाने का पूरा क्रेडिट बेटा online benchers की उस टीम को जाता है जिन्होंने इतनी मेहनत से आपको इसको प्रेजेंट करके दिया है। And you all will be amazed to see कि जिन्होंने बनाई है उन्होंने कितनी मेहनत की है इन सब के अंदर। ये मोहब्बत भी क्या चीज है, जब तक हमें वफा आई तब तक वो बेवफा हो गए। हैप्पी होली बेटा, इसका होली से क्या रिलेशन है मीर? <laughs> बस ये मैं जानना चाह रहा था बेटा, इस मोहब्बत का होली से क्या रिलेशन है ये समझ नहीं आया, <laughs> ठीक है। अब देखो डी के शर्मा, गुलाल का रंग, गुब्बारों की मार, सूरज की किरणें, खुशियों की बहार, चांद की चांदनी, अपनों का प्यार, प्यार मुबारक हो आपका होली का त्योहार। ये तो समझ आता है कि इसका होली से रिलेशन है, ठीक है। ओके, मैं अब ये कह दूं बेटा, आज रात को आपके मतलब पूरा घर दियों की रोशनी में नहा जाए और आपको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं हो जाएं, तो ये कोई बात नहीं है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं है, बहुत बढ़िया बेटा, आ जाओ आओ शुरू करते हैं। बहुत बढ़िया, वेरी कलरफुल पीपीटी। हाँ बेटा, सो मतलब देखो जो चीज बेटा जिसने की होती है, we should be thankful to those people, okay. तो मतलब मैंने सिर्फ उन्हें वर्ड्स दिए, लेकिन उन्होंने उन शब्दों को इतने अच्छे से प्रेजेंट किया है। I am really thankful to the team बेटा, ठीक। चलो शुरू करते हैं। Join our Telegram channel to the to get daily PDFs and updates. अच्छा, आप चाहते हैं कि आपको इसकी पीडीएफ मिले? Do you want the PDF बेटा? <laughs> जल्दी से बताओ कि चाहते हैं कि आपको ये पीडीएफ मिल जाए। ये online benchers की बेटा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे आज ही ज्वाइन करें। So you will get all the PDFs and the updates here, okay. So guys, online benchers की application, please install that application right now from the Play Store and you will be able to get all the batches, forthcoming batches बेटा सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। <laughs> आ जाओ बेटा शुरू करते हैं। क्या बात है, मीर चढ़ गई भांग, बहुत अच्छा बेटा। अबाउट मी बेटा, मेरा नाम है डॉक्टर अमित सिसोदिया, पीएचडी की इंग्लिश लिटरेचर में 12 साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है। Exam taught like CDS, AFCAT, CAPF बेटा ये सारे, ये एसएससी सारे एग्जाम्स पढ़ाएं। और ये जो आज हम मुहावरे पढ़ने वाले हैं, ये सिर्फ आप ऐसे ना समझे कि that is only for the Holi. आ, बेटा इसको मैं ये समझा दूं कि ये वर्ड्स बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ठीक है। Thank you, thank you Kishan बेटा, thank you, thanks for the compliment. तो मैं ये बता दूं कि बेटा ये मुहावरे बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो हम शुरू करते हैं बेटा इन मुहावरों को लेके आज के हमारे सेशन को। होली धमाका सेल बेटा online benchers is providing you. अगर आप यूज करते हैं होली 50 तो आपके हमारे जितने भी फोर्थ कमिंग बैचेज हैं बेटा, जो भी बैचेज अभी चल रहे हैं या आने वाले हैं, अगर आप मार्च में वो बेटा खरीद लेते हैं तो आपको 50% का ऑफर मिलता है, क्योंकि ऑफर 26 से लेकर थर्टीएथ ऑफ मार्च तक ही अवेलेबल है।
ओके, बस 30 मार्च तक बेटा चार दिन के लिए ऑफर आपके पास अवेलेबल है। तो जुनून यूपीएसआई का हमारा कोर्स है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च से बैच शुरू हुआ है एंड यू विल गेट बेटा 20% डिस्काउंट जो इस बैच का था, लेकिन होली धमाका पे बेटा आपको मिलता है वो 50%। सेम ये आपका CDS CAPF के बैच में बेटा आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा। तो शुरू करता हूं पहले वर्ड्स के साथ। एक बार सब लोग थम्स अप करके सेशन को शेयर कर देंगे बेटा, जल्दी से सेशन को शेयर कर दो। Have pen and paper, we will try our best कि बेटा सारे वर्ड्स हमें आज याद हो जाएं, ठीक है। जल्दी से बेटा सेशन को शेयर कर देंगे, फटाफट से शेयर करो। ओके, मुझे लगता है वोकैब लैडर में बहुत ज्यादा स्टूडेंट का इंटरेस्ट रहता है, ठीक। आज होली खेलने कम बच्चे आए हैं, चलो शुरू करते हैं, आते रहेंगे बेटा। आ, हमें तो टाइम पे शुरू करना था, बच्चों को रेस्ट भी तो चाहिए ना थोड़ा सा। आज शुरू करता हूँ बेटा। पहला word out of the blue. तो बेटा आज शुरुआत करते हैं नीले कलर के साथ में। आपका पहला जो idiom है बेटा वो किससे लिखा गया, आउट ऑफ द ब्लू। सो अब आप देख रहे हो ना कि जिन्होंने बनाई है बेटा उन्होंने अपनी पूरी जान लगा दी है इस क्रिएटिव को बनाने के लिए, इस पीपीटी को बनाने के लिए। तो on each and every slide I am really thankful to him. आ जाओ बच्चे, आउट ऑफ द ब्लू, बिल्कुल सही बात है। क्या मतलब होगा बेटा, randomly, without warning and surprisingly. आप ऐसे सोच के समझो, आप बाहर चले गए बेटा घूमने, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको याद हो जाए। भाई आप बाहर गए घूमने, धूप निकली हुई थी, नीला आसमान था बिल्कुल, अचानक से बारिश हो गई भाई, अचानक से बारिश हो गई। अब हुआ क्या, आपने कहा यार ये बारिश तो रैंडमली हो गई या विदाउट वार्निंग, या किसी ने वार्न भी नहीं किया, घटा भी नहीं आई और एकदम से हो गई, सरप्राइजिंगली हो गई। यार मैं तो जब निकला था धूप साफ थी, धूप निकली हुई थी, मौसम साफ था, तो मुझे क्या पता। तो आउट ऑफ द ब्लू हो गई, यानी कि नीले आसमान से एकदम से मौसम बेटा काला पड़ गया, बारिश पड़ गई। तो आपने कहा तो सरप्राइजिंगली है, ठीक है। तो आपने क्या लिखा, आपने कहा that storm came out of the blue and I didn't have an umbrella. यार ये जो स्टॉर्म है ना आउट ऑफ द ब्लू आया, यानी कि अचानक से आया, and I don't I didn't have an umbrella, मेरे पास तो यार छाता भी नहीं है। इसका मतलब इट इज कॉल्ड बेटा किसी चीज का अनएक्सपेक्टेडली हो जाना, ठीक है, रैंडमली हो जाना और विदाउट वार्निंग हो जाना, that is called out of the blue, ठीक है। समझ आ गया बढ़िया से वर्ड, बहुत बढ़िया, वेल डन। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट वर्ड देखो। नेक्स्ट है आपका ब्लू पेंसिल। अब बेटा नीले रंग की पेंसिल किस काम आती होगी, इन्हें कोरिलेट करो। पहला याद हुआ ना आउट ऑफ द ब्लू, नीले आसमान से एकदम, happiest Holi to all, thank you Madhuri Yadav, thank you बेटा। बोल्ट फ्रॉम द ब्लू, बिल्कुल ये भी आएगा बेटा, अनएक्सपेक्टेडली कुछ हो जाना, ठीक है, ये भी समझाएंगे। देखो आपने क्या कहा बेटा, ब्लू पेंसिल, आपने कहा टू सेंसर समथिंग और limit the information that is shared. तो बेटा ब्लू पेंसिल क्या है, आप ऐसे समझ लो, क्रिटिसाइज करना किस चीज को और limit the information that is shared. मतलब आपने कहा the reports about how soldiers were Being treated abroad had been blue penciled by the authorities. मतलब क्या हुआ बेटा कि जो रिपोर्ट्स थी ना about the how soldiers were being treated abroad, कैसे उन्हें बेटा ट्रीट किया गया, आपने लिखा had been blue penciled by the authorities, बेटा उन्हें ब्लू पेंसिल्ड कर दिया गया, यानी कि लिमिट कर दिया गया इंफॉर्मेशन को या उसे सेंसर कर दिया गया, यानी कि काट झाट कर दी गई। अब ये सोचो क्या होगा बेटा, अगर कोई चीज जैसे आप देखो ऐसे याद कर लेना, अगर कोई चीज रेड पेंसिल से लिखी जाती है तो आपको पता होगा कि रेड पेंसिल हमेशा ऑफिसर्स के हाथ में होती है। अगर वो किसी चीज को रेड पेंसिल से लिख दें तो उसमें कोई काट छांट नहीं हो सकती, that will be the final report. लेकिन ब्लू पेंसिल कौन यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं। तो आपने कहा अगर ये ब्लू पेंसिल्ड है तो इसका मतलब इसमें काट छांट हुई है, ये लिमिटेड सेक्शन है, ये ओवरऑल नहीं हो सकती, ठीक है। तो आप ऐसे समझ लो कि जो ब्लू पेंसिल्ड है बेटा वो काट छांट करके है, और अगर रेड पेंसिल्ड होती या ग्रीन पेंसिल्ड होती, अगर होती, मतलब हम बताने की कोशिश करें कि याद रखने का तरीका है, तो वो आपने कहा कि किसी ऑफिसर लेवल के आदमी ने लिखी होगी और उसमें कोई काट छांट नहीं हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट आपने कहा a bolt from the blue, बेटा आ गया ना निकल के अभी आपका मुहावरा, देखते जाओ। A bolt from the blue क्या मतलब होगा, समझो बेटा। A bolt from the blue का मतलब होगा, ओके आ जाओ। A bolt from the blue का मतलब क्या हुआ बेटा, a bolt from the blue मतलब बोल्ट क्या होता है ये समझ जाओ बेटा। ये बोल्ट मतलब होता है, जैसे एक तो नट बोल्ट होता है, एक उसैन बोल्ट भी होता है, एक बोल्ट होता है बेटा लाइटनिंग। लाइटनिंग बेटा, लाइटनिंग का मतलब होता है रोशनी की चमक, ध्यान से समझ लो, रोशनी की चमक लाइटनिंग, उसको कहते हैं हम बेटा क्या, बोल्ट। कहां से बेटा, फ्रॉम द ब्लू, नीले आसमान से। हम भी ऐसा करते हैं, नीला वाला वो ले लेते हैं बेटा। तो नीले आसमान से अगर हमारा बेटा क्या चमक जाए, मुहावरा मतलब वो निकल जाए, बोल्ट निकल जाए। देखो दो, दोबारा समझाता हूं, ध्यान से समझो बेटा। बोल्ट माने होगा रोशनी की चमक और द ब्लू का मतलब होगा नीला आसमान। नीले रंग की दो ही चीजें होती है, या तो समुद्र होता है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट बेटा, कासिफ सर नहीं बैठे हैं बेटा, कासिफ सर नहीं बैठे हैं, ठीक है, कासिफ अपने काम में बिजी हैं। तो बेटा फ्रॉम द ब्लू नीला आसमान, अगर नीले आसमान में बिजली चमक जाए तो क्या होगा बेटा, अनएक्सपेक्टेड होगा भाई, अनएक्सपेक्टेड ही होगा। बैड न्यूज भी हो सकती है, कोई बैड न्यूज, ऐसी न्यूज जो बेटा आप नहीं चाहते थे, अनएक्सपेक्टेड बैड न्यूज, उसके लिए हम कहते हैं बोल्ट फ्रॉम द ब्लू। तो आपने क्या कहा, आपने कहा it was a complete bolt from the blue for us, we had no idea that they were having problems, let alone getting divorced. मतलब क्या होगा, let alone getting divorced। क्या हुआ कि भाई हमें तो ये खबर एकदम ऐसे लगी, बोल्ट फ्रॉम द ब्लू, अचानक से हमारे पास आ गई कि वो डाइवोर्स्ड हुआ है उनका, क्योंकि भाई हमें तो पता ही नहीं था, हमें तो ऐसा लगता था कि बड़े प्यार से रहते हैं, ठीक है।
ओके, बहुत अच्छे दिव्या, आप ब्लू कलर लाए हैं, थोड़ी देर बाद बेटा आपको कोई और सा लाना लगेगा, लाना पड़ना है। आ, बेटा ब्लू ब्लडेड, अब ये ब्लू ब्लडेड कौन होते हैं समझो। <clears throat> बेटा ब्लू जो वर्ड होता है यूजुअली इसको कैसे यूज किया जाता है, ब्लू कलर को रॉयल पीपल के लिए यूज किया जाता है। आपने सुना होगा, <coughs> सॉरी बेटा, हैप्पी होली राजू, हैप्पी होली। बेटा ब्लू ब्लडेड कौन होते हैं, ब्लू माने होता है रॉयल, आपने ये सुना होगा रॉयल ब्लू, बेटा रॉयल ब्लू होता है ना, दिस इज, तो ब्लू ब्लडेड होते हैं बेटा रॉयल पीपल। तो use to describe someone from a noble aristocratic और वेल्दी फैमिली। अगर आप अमीर परिवार के बच्चे हैं तो आप कह सकते हो कि मैं ब्लू ब्लडेड हूं, ठीक है। अगर आप अमीर हैं, बहुत अमीर हैं, तो आप खुद को ब्लू ब्लडेड कह सकते हैं, ठीक। बेटा क्या हो गया संदीप सैन, थैंक यू बेटा, आ जाओ। आ, तो हमने क्या कहा बेटा, क्या लिखा हमने, that is blue blooded use to describe someone from a noble aristocratic और वेल्दी फैमिली। कैसे कहा बेटा, many of the blue bloods in the in our town were invited to the royal wedding, sorry invited to the royal wedding. बेटा बहुत सारे अमीर लोग हमारे टाउन के कहाँ इनवाइटेड है बेटा, रॉयल वेडिंग में, यानी कि राजशाही परिवार में जो शादी है उसमें बहुत सारे ब्लू ब्लडेड लोगों को आ, बुलाया गया है। हम्म बेटा क्या हो गया, हमें तो समझ ही नहीं आया, आपने क्या बातें करनी शुरू कर दी। हाँ बेटा ऑक्टोपस का भी होता है। बच्चों हुआ क्या था समझ ही नहीं आया कुछ भी कि किस किस ने किस किस को क्या क्या लिख दिया बेटा। ओके हाँ बेटा रोहिता शुरू करते हैं। Okay okay nothing sir, you please continue. हाँ मुझे तो मैंने पढ़ा भी नहीं बेटा क्या क्या हो गया, आप पता नहीं किस बात को लेके एकदम से नाराज हो गए। बिल्कुल सही बात है बेटा, जो ब्लू ब्लड होता है वो ऑक्टोपस का भी होता है, ठीक है, और ये मतलब उसके लिए यूनिवर्सल ट्रूथ भी है। उससे अलग मैं आपको बताता हूँ, दूसरा बहुत सारे इंसेक्ट्स होते हैं जिनका ब्लड व्हाइट भी है, ठीक है, तो हम कहते हैं that is called the blue blooded, मतलब ब्लू ब्लड आप समझो रॉयल पीपल है, ठीक है।
आ जाओ बेटा, दिव्या श्रीवास्तव आपको भी नहीं समझ आया बेटा, मुझे भी नहीं समझ आया। नेक्स्ट आ जाओ, मैं तो पढ़ाने में बेटा ज्यादा ध्यान दे रहा था। नेक्स्ट देखते हैं, आप ब्लू रिबन कौन होगा? देखो ब्लू रिबन क्या होगा बेटा, to be of superior quality और distinction the best of a group. बेटा जो सुपीरियर क्वालिटी का है, आ, जिसकी डिस्टिंग, डिस्टिंग्विशन बहुत अच्छा है, सुपीरियर क्वालिटी का, उसको हम क्या कहते हैं बेटा, उसको हम कहते हैं ब्लू रिबन, यानी कि नीले कलर का रिबन पहने हुए। तो आपने कहा कि बेटा a blue ribbon panel of experts were invited to investigate the extraordinary remains. मतलब आप ब्लू रिबन पैनल, बेटा ऐसा पैनल जो ब्लू रिबन है। अब आप सोचो, मैंने क्या कहा था कि ब्लू का मतलब बेटा रॉयल होता है, ठीक है, तो इसको आप रॉयल के साथ जोड़ के चलें। और अगर आपने कहा ब्लू रिबन पैनल है तो रॉयल पैनल का मतलब हो गया बेटा एक्सपर्ट्स का पैनल, यानी कि बड़े लोगों का पैनल, वेल एजुकेटेड, सुपीरियर और सीनियर लोगों का panel, that is called blue ribbon. Okay, so इसका मतलब ब्लू को हम बिल्कुल अभी तक सही याद करें कि एक पॉजिटिव सा वर्ड है, ठीक है, और पॉजिटिव तरीके से याद हो रहा है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट क्या है ये देखो बेटा, आपने कहा टॉक का ब्लू स्ट्रीक, बेटा स्ट्रीक मतलब एक तरह की लाइन होता है, तो आपने कहा move quickly in a straight line, बेटा एक स्ट्रेट लाइन में क्विकली चल देना, ठीक। या आपने कहा बेटा एग्जाम्पल क्या होता है, देखो एग्जाम्पल हमने स्ट्रीक का मतलब क्या होता है, move quickly in a straight line, पहले स्ट्रीक समझ लो। अब स्ट्रीक को आपने कैसे कहा, अरे क्या हो रहा है, स्ट्रीक को आपने कहा the plane streaked across the sky, sorry the plane होगा बेटा, the plane streaked across the sky, बेटा क्या हुआ, वो स्काई से एकदम मूव कर गया क्विकली। तो पहले ये समझ लो बेटा, टॉक माने बातें करना है, आप ब्लू माने नीला हो गया, स्ट्रीक। पहले स्ट्रीक का मतलब क्या होता है, स्ट्रीक का मतलब होता है बेटा एक स्ट्रेट लाइन पे चलते रहना, that is called the streak. तो जैसे आपने एक सेंटेंस लिखा कि the plane streaked across the sky, बेटा स्काई से चला गया, ठीक है। आपने कहा when someone talks very much and very rapidly, जब कोई आदमी बहुत बातें करता है, मतलब आप समझ गए टॉक अ ब्लू स्ट्रीक यानी कि आप सीधे बोलते ही चले जाते हो। भाई मुहावरे कैसे बने हैं, इन शब्दों के अंदर कुछ तो ऐसा होता होगा ना जो ये याद होता होगा। तो आपने कहा बेटा ये क्या है, ये एक टॉक का ब्लू स्ट्रीक होगा, मतलब आपने कह दिया कि भाई तुम ब्लू स्ट्रीक हो, यानी कि तुम बस बोलते ही चले जाते हो। बोलना कैसे पता चल गया, टॉक से। तो आपने कहा when someone talks very much and very rapidly, जब कोई बहुत ज्यादा बहुत रैपिडली बात करता है, ठीक है, तो आप कहते हैं बेटा टॉक, हाँ ब्लू रिबन होगा, बिल्कुल सही बात है। तो आपने कहा the woman in the hospital bed next to me talk the blue streak all day, I don't where she got the energy from, मतलब I don't know where she get the energy from. तो जो वुमेन थी ना मेरे बराबर में हॉस्पिटल में, वो बेटा टॉक द ब्लू स्ट्रीक होगा, लगातार बोलती रहती थी, मुझे कभी नहीं समझ आया कि इतनी एनर्जी इसके पास आती कहां से है, ठीक है। हाँ बेटा, तो क्या आंसर होगा, talk a blue streak will be the correct answer. Next आ जाओ बेटा, फील या सीम ब्लू, बेटा कैसा फील करना, अब देखो फीलिंग है, अब होना चाहिए था बेटा ये पॉजिटिव वर्ड कि फील करना, सीम करना ब्लू, यानी कि इसको ऐसा फील करना ब्लू जैसे मतलब अमीर हो, लेकिन जब ये फील या सीम ब्लू के साथ आता है तो इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा बदल जाता है। अब सुनो क्या बदल जाता है वो समझ लो बेटा।
फील या सीम ब्लू का मतलब होता है, ब्लू को आप ऐसे भी समझ लो, जब आप किसी को बहुत पीट देते हैं, पहले याद करते हैं बेटा, जब आप किसी को बहुत पीट देते हैं तो उसके चेहरे पे काले नीले निशान पड़ जाते हैं, ठीक है, कहते हैं ना नील पड़ गए, इतना मारा गया उसको कि नीले नीले स्पॉट बन गए पूरी बॉडी पे, ठीक है। तो एक वो वाला भी बेटा ब्लू होता है, अनस्टॉपेबल टॉक, बिल्कुल सही बात है, एक वो वाला भी ब्लू होता है, समझ पा रहे हो? समझ आ रहा है सर? क्या एक ही रंग के साथ खेल रहे हैं? आ, धनंजय कुमार सारे रंग आएंगे बेटा, अभी तो शुरुआत हुई है, ठीक है, हर रंग की बात होगी, घबराओ मत, ठीक से आ जाओ। तो हमने कहा आ, बेटा टू फील सैड और डिप्रेस्ड, बेटा ज्यादा ही सैड और डिप्रेस्ड फील करना, तो आपने कहा ना पिटा हुआ फील करना कि तुमको इतना मारा गया है कि तुम नीले पड़ गए तो डिप्रेस तो खुद ही हो जाओगे। So what is that the matter with you today, you seem really blue, is there something you would like to talk about? भाई व्हाट इज द मैटर, क्या परेशानी है, तुम इतने पिटे पिटे से लग रहे हो और इतने पिटे लग रहे हो कि ऐसा लग रहा है नील पड़ गए तुम्हें मारते मारते, यानी कि बेटा इतने पिटे हुए इंसान लग रहे हो, क्यों परेशान हो, ठीक है। तो इसका मतलब होगा फील सैड हो जाएगा, फील डिप्रेस्ड हो जाएगा। तो अब हमें समझ आ गया कि ब्लू को आप दो तरीके से मिला लेते हो, एक तो हो गया बेटा कौन सा रॉयल फैमिली वाला, ठीक है, और एक हो गया बेटा पिटा हुआ सा गरीब इंसान, ठीक है, दो के तरीके से मिलाओ। नेक्स्ट आ जाओ और देखो अभी समझ आएगा बेटा। नेक्स्ट है ब्लू इन द फेस, आपके फेस में क्या है बेटा, ब्लू है। आप ब्लू इन द फेस का मतलब हो गया to try really hard to win someone's agreement, okay, but usually and unsuccessful. फिर वही बात आई कि बेटा ऐसे ही जैसे पिटा हुआ सा महसूस करना, यानी कि आपने पूरी मेहनत की, तो ब्लू इन द फेस हो, यानी कि आपने पूरी मेहनत की, फाइनली आप फिर दोबारा से वहीं आके खड़े हो जाते हो कि आपके हाथ कुछ नहीं लगता है। तभी भी आदमी ये पूछता है कि क्या हुआ, तो आपने कहा पूरी जान लगा दी प्रोजेक्ट पूरा करने के लिए, लेकिन फिर भी मिली बॉस से गाली, यानी कि हम पिटा हुआ ही महसूस कर रहे हैं, ठीक है। आज कैसे बात करते हैं देखो, आपने कहा I kept trying to convince him that it was a good idea until I was blue in the face, but he is so stubborn, he just keep disagreeing with me. मतलब I kept trying to convince him, मैंने उसे पूरा कन्विंस किया that it was a good idea, बहुत अच्छा आइडिया है, until कब तक बेटा, I was blue in the face, जब तक मेरा चेहरा नीला ना पड़ गया उसे समझाते समझाते, ठीक है। तो आपने उसके बाद क्या किया, but he is so stubborn, वो इतना जिद्दी है, he just kept disagreeing with me, और वो लगातार मुझसे असहमत ही होता रहा। तो इसका मतलब क्या हुआ आ, बेटा, often gets prey to their girlfriends talk in blue stick. क्या बात है बेटा, बहुत अच्छे, आप अपने मन के सेंटेंस बना लो जो आपका मन करता है। तो ब्लू इन द फेस का मतलब क्या हो गया बेटा, चेहरा नीला पड़ जाना, यानी कि आप थका हुआ महसूस करना, ठीक है। आ जाओ, Once in a blue moon, बेटा आ रहा है ना, ये तो याद हो ही गया होगा, once in a blue moon, ठीक है बेटा, कभी कभी चांदनी का आ जाना, once in a blue moon, मतलब आपने कहा टू अकर एक्सट्रीमली रेयरली और only once in a life time, एक मतलब जिंदगी में एक दो बार होना, कभी कभार होना, once in a blue moon, ठीक है। तो इसको हिंदी में बेटा कुछ चांदनी वाला मुहावरा यूज करते हैं, याद आ गया होगा। My sister is working in Africa, she hardly ever has the time to call us, my parents only hear from her once in a blue moon. मतलब वो अफ्रीका में काम करती है, बहुत बिजी है और वो मेरे पेरेंट्स को बहुत कम कॉल करती है once in a blue moon. तो कभी कभी बेटा उसकी आवाज सुनने के लिए मिलती है once in a blue moon. याद आ रहा है बेटा once in a blue moon, ठीक है। तुम तो ईद के चांद हो रखे हो, आप ऐसे याद कर लो बेटा, ईद के चांद हो जाना, once in a blue moon में विजिट करना, है ना। कुछ बच्चे यहाँ ईद के चांद हैं, बस कभी-कभी आते हैं देखने के लिए, मिलने के लिए, बाकी गायब हो जाते हैं। तो बच्चों बस यही कहेंगे कि ईद के चांद ना हो बेटा, चार दिन की चांदनी हो, नहीं होता है, चार दिन की चांदनी होता है कि फिर थोड़ी देर बाद अंधेरा हो जाएगा, मतलब एक ऐसी चीज जो थोड़े समय तक होगी फिर खत्म हो जाएगी, ठीक है, <clears throat> समझे। तो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा, once in a blue moon होगा, यानी कि आपने क्या कहा, ईद का चांद हो जाना बेटा, याद रखेंगे। नेक्स्ट आ जाओ आप बेटा, आपने कहा मैन बॉयज इन ब्लू, या तो मैन है या बॉयज है, किसमें, इन ब्लू है बेटा। फिर समझ आ गया ब्लू का मतलब क्या होगा, use to describe the police because of the colour of their uniform, बिल्कुल सही बात है भाई। देखो जो मुहावरे बनाए वो बनाए अंग्रेजों ने, ठीक है। तो अगर मुहावरे अंग्रेजों ने बनाए हैं तो भाई जैसा उन्होंने देखा वैसे तो बनाएंगे। उनके यहाँ जो पुलिस की यूनिफॉर्म होती है वो कैसी होती है, ब्लू होती है, ठीक है। अगर आपको याद आता हो तो बेटा इसको ब्लू बॉयज भी कहा जाता है। ब्लू बॉयज होते हैं बेटा वही लड़के जो मतलब ब्लू कलर की ड्रेस पहने रहते हैं, ठीक है, ब्लू ड्रेस बॉयज, तो यानी कि पुलिस को कहा जाता है। तो हमने क्या कहा कि मैन या बॉयज इन ब्लू यानी कि पुलिस वाला, जैसा आप कहते हैं कि मैन या बॉय इन खाकी यानी कि खाकी वाला पुलिस वाला, तो हमारे यहाँ खाकी का मतलब पुलिस है, वहां ब्लू का मतलब बेटा पुलिस है, याद रहेगा। तो मैन या बॉयज इन ब्लू, आपने कहा use to describe the police because of the colour of their uniforms. I saw the boys in the blue outside our neighbour's house last night, I hope everything is okay. मतलब मैंने कल बॉय मैन या बॉयज इन द ब्लू देखा मेरे पड़ोसी के घर के बाहर, तो अब मैं होप करता हूं एवरीथिंग इज ओके, कि सब कुछ ठीक हो, कुछ गलत ना हुआ हो, ठीक है। Now Noori is once in a blue moon, क्या बात है बेटा, नूरी नहीं है, नूरी डेली आता है, ठीक है। अब देखो ब्लू कॉलर, बेटा ये तो आसानी से याद हो गया होगा भाई, ब्लू कॉलर जॉब होती है एक, आप कहते हो व्हाइट कॉलर जॉब होती है। व्हाइट कॉलर बेटा जब आएगा तब पढ़ा देंगे, ठीक है। तो आपने कहा सर कुछ लोग तो ब्लू कॉलर जॉब करते हैं और कुछ लोग व्हाइट कॉलर जॉब करते हैं। तो व्हाइट कॉलर जॉब करते हैं बेटा ऑफिसर, ठीक है, और ब्लू कॉलर जॉब हो गए वर्कर्स। अंतर समझ आ रहा है, ठीक। चूज योर कॉलर बेटा, आप खुद ही चूज कर लें कि आपको कौन से कॉलर की जॉब करनी है। तो blue collar use to describe man used as labours और फैक्ट्री वर्कर्स, इनको बेटा ब्लू कॉलर कहा जाता है।
They got rid of a lot of the blue collar workers during the recession. I would say they definitely suffered the most. मतलब they got rid of a lot of the blue collar workers uh, during the recession. बेटा रिसेशन में उन्होंने बहुत सारे वर्कर्स निकाल दिए। I would say they definitely suffered the most. मुझे ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा सफ़र हुए होंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ बेटा, ब्लू कॉलर जॉब होती है वर्किंग क्लास की जॉब, ठीक है, समझ आ रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट देखो बच्चे, आप ब्लैक एंड व्हाइट, बेटा ब्लैक एंड व्हाइट भी हमें याद आ रहा होगा। ब्लैक एंड व्हाइट क्या है बेटा? ब्लैक एंड व्हाइट का मतलब होता है involving clearly definite opposing principles और इश्यूज। मतलब बेटा इश्यूज कैसे हैं, ब्लैक एंड व्हाइट हैं, यानी कि काले और सफेद, और ये दोनों एक दूसरे के बेटा एकदम अपोजिट होते हैं। ब्लैक एंड व्हाइट एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो ऐसे आइडिया जो कंट्रास्टिंग हो, तो आपने कैसे कहा बच्चों, सेशन को एक बार लाइक और शेयर कर दो, जो सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ जाएं, ठीक है। इतने मन से सेशन बनाया है तो सबके पास पहुंचना बहुत जरूरी है। आ जाओ। Our boss always thinks that everything is straightforward, but he doesn't realize that uh, this whole situation is not as black and white as he thinks. मतलब our boss always thinks, वो हमेशा सोचता है बेटा क्या, that everything is straightforward, सब कुछ बिल्कुल सीधा सीधा है, but he doesn't realize, उसे कभी समझ नहीं आता है that this whole situation, ये पूरी जो situation है is not, वो नहीं है बेटा क्या, as black and white, as opposing नहीं है, as he thinks, मतलब इतनी ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है। तो involving clearly definite opposite principles और इश्यूज बेटा, कि इतनी अपोजिंग प्रिंसिपल्स वाली नहीं है जितनी वो सोचता है। तो दैट इज कॉल्ड बेटा ब्लैक एंड व्हाइट। तो ब्लैक एंड व्हाइट होगा किसी चीज का अपोजिट होता है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट वर्ड देखो बेटा, put something down in black and white. बेटा किसी चीज को डाउन कर देना ब्लैक एंड व्हाइट में, तो आपने कहा होगा ना give it to me in black and white, इसे मुझे आप लिख के दो। तो आपने कहा it's a black and white situation, यानी कि अपोजिंग सिचुएशन है, ब्लैक भी और व्हाइट भी है, लेकिन आपने कहा give it to me in black and white, लिख के दो बेटा। ये तो आपने सुना होगा ना, बचपन से हम इस टर्म को यूज करते हैं, स्कूल्स में पढ़ा होगा कि I want everything in black and white, लिख के दो, एवरीथिंग इन रिटन, या तो कहते हैं रिटन में दो, या फिर कहते हैं ब्लैक एंड व्हाइट में दो, ठीक है। Once in a blue moon, ठीक। आ जाओ बेटा नेक्स्ट देखते हैं। तो आपने कहा to write or have something written down on paper for confirmation और एविडेंस। भाई give it to me in black and white, black and white लिख के दो फॉर द कंफर्मेशन और एविडेंस के लिए कि कल को मैं किसी को दिखा तो दूं, भाई कल को मैं किसी को दिखा तो दूं कि भाई मेरे पास सबूत है, मेरे पास एविडेंस है, तुमने लिख के दिया था। It is called black and blue, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट सॉरी। अब मैं आपको ये कहता हूं, देखो बच्चों पढ़ तो रहे हो ना, एंजॉय करो, बिल्कुल सही बात है, फेस्टिव सीजन है, अपने आप ही मतलब जो हैप्पीनेस है बेटा वो ओवरलोडेड रहती है, ठीक है, क्लास में भी आए हो तो बस कहना इतना है कि टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए।
आ, बेटा Harish Kumar black and blue जब आएगा आप पढ़ लेना अगर कुछ होगा तो, ठीक है, ऐसे मैं नहीं बता सकता कि कुछ है या नहीं है, ठीक। आ, सर हिंदी मीडियम से हैं, इंग्लिश में पास तो हो जाएंगे CDS में। आ, बेटा राज धीमा, ऐसा थोड़ी है कि हमेशा इंग्लिश मीडियम वाले ही बेटा CDS में जाते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं हिंदी मीडियम के जो वहाँ सिलेक्शन लेते हैं। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि आपका अपनी बेटा बर्निंग डिजायर कितनी है ऑफिसर बनने की, ये इस बात पे डिपेंड करता है। और मैंने इतना देखा है कि जो लोग एक्सक्यूज रखते हैं बेटा वो कभी कामयाब नहीं होते। मतलब ये बात ना सुनने में थोड़ी अजीब लगती है, अटपटी लगती है और शायद बुरी भी लगती है, लेकिन मुझे, मैंने जो आज तक सीखा है वो ये सीखा है कि अगर हमारे पास एक्सक्यूज है तो हमारे पास सक्सेस का रास्ता नहीं है। बेटा एक मुहावरा होता है ना, burn your boat. Burn your boat का कॉन्सेप्ट होता है कि there is no way of, uh, to way to return, ठीक। जैसे आपने, uh, बोट ली, नदी क्रॉस करी और नदी क्रॉस करके अपने अपनी बोट जला दी, तो बात बिल्कुल सीधी सी है कि आप वापस कैसे जाओगे। तो बेटा अगर आपने अपनी बोट जला ली है, अपने वापस जाने के सारे रास्ते यदि बंद कर लिए हैं तो आप 100% कामयाब हो जाओगे। और जब तक आपके पास लौटने के बहुत सारे रास्ते हैं तो बेटा कामयाब होना उतना ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जैसे ही आपको खुद को प्रूव करना पड़ेगा आप वापस लौटने का रास्ता तलाश करने लग जाएंगे। लेकिन जब आपको ये पता है कि आपने अपनी नाव ही जला दी, वापस कैसे जाओगे, तो बेटा मैं बिल्कुल लिख के दे सकता हूं आप 101% कामयाब हो गए, ठीक है। चलो आ जाओ शुरू करते हैं। बहुत बढ़िया। तो देखो हमने क्या कहा कि पुट समथिंग, तो लिख के दो I don't understand why you don't believe me, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि तुम मेरे ऊपर भरोसा क्यों नहीं करते हो। Look it is written where here in black and white, देखो ये लिखा हुआ तो है, I have evidence, तुमने लिख के दिया है, मेरे पास एग्रीमेंट है, आपने मुझे लिख के दिया है, that is called बेटा क्या लिखा गया, that is black and white. Next आ जाओ, नेक्स्ट है ब्लैक एज नाइट। बेटा देखो ये तो बिल्कुल सीधी सी बात है, जैसे ब्लैक एज नाइट कहा गया, ठीक है। अब ऐसे बहुत सारे वर्ड हो सकते हैं, जैसे हम इसको ऐसे भी कर सकते थे एज ब्लैक एज नाइट, ठीक है। तो ऐसे बहुत बहुत सारे वर्ड्स हो सकते हैं, जैसे आपने कहा एज वाइट एज स्नो, यानी कि इतना सफेद जितना स्नो होता है। आपने कहा एज ओल्ड एज माउंटेन, इतना पुराना जितना माउंटेन है। एज ब्लैक एज, uh, क्रो, बेटा उतना। I did my school education from Malayalam medium school. Now I'm trying to improve English communication skills. Good, good lieutenant. Well done, beta, and you can do. You can do if you want, बेटा। अगर मतलब कहते हैं ना जहां चाहे वहां रहा है बेटा, बिल्कुल सही बात है। अगर आप चाहते हैं तो आप 100% कर सकते हैं। Let's see. तो हमने क्या कहा बच्चे, हमने कहा black as black as night, इतना ही काला जितनी रात होती है, यानी कि somewhere very dark where it is hard to see anything. We had another power cut last night. It was as dark as night in our house. We didn't even have any candles. मतलब कल रात पावर कट्स हो गए और हमारे घर में उतना ही रात होगी बेटा, इतना ही अंधेरा हो गया जितना मतलब रात होती है उतना अंधकार हो गया। We are unable to see. और ऐसे टाइम पे बेटा हमारे पास कैंडल भी नहीं था रोशनी करने के लिए, ठीक है। So that is called as black as night will be the correct answer. Next देखते हैं बच्चों, ये कुछ हमारे कोर्सेज हैं, we are offering you such courses with these features बेटा, ये सारे फीचर्स हैं, you are getting 50% off on all these courses बेटा। इन सारे कोर्सेज पे 26, 27, 28, 29, 30, अरे मैं तो 4 दिन सोच रहा था, बहुत सारे हो गए, 26, 27, 28, 29, 30, it means we have total 5 days बेटा, 5 दिन आपके पास ऑफर है। अगर आप 5 दिन में कोई भी कोर्स लेंगे तो you will get 50% discount, okay. Holi 50 बेटा कोड यूज कर देना। अब आ गया बेटा ब्लैक एंड ब्लू, जो आप एक बच्चे ने पूछा था, use to describe something that is badly bruised, मतलब होता है बेटा black and blue use to describe something, किसी को डिस्क्राइब करने के लिए that is badly bruised. Bruised मतलब होता है बेटा जिसके ऊपर काले काले निशान पड़ गए हों, यानी कि आपने किसी को इतना मारा है कि वो बेटा कैसा पड़ गया, ब्लैक एंड ब्लू पड़ गया, मतलब मारते मारते बेटा काला नीला पड़ गया। I didn't know how to swim, ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा। तो हम समझ पा रहे हैं बेटा, क्या समझ आ रहा है कि हमने कहा ब्लैक एंड ब्लू, बेटा इतना मारो किसी को कि काला नीला पड़ जाए, उसके चेहरे पे इतने सारे ब्रूज्ड आ जाएं, तो समझ आ गया होगा कि ब्लैक एंड ब्लू कंडीशन क्या होती है, याद रहेगा। मुझे लगता है देखो मैं ये कह दूं कि पूरी स्टोरीज बना बना के पढ़ाएंगे, ऑलमोस्ट बेटा याद हो जाएंगे, 50 प्लस मुहावरे हैं और मुझे लगता है कि जितने भी हैं ऑलमोस्ट आपको अभी याद हो जाएंगे। दोबारा बस एक बार रिवीजन करेंगे तो आपको सब याद आएगा, ठीक है। एक रिवीजन जरूर देना होगा, मैं ये नहीं कहूंगा रिवीजन नहीं देना है। तो John face was black and blue after the boxing match, बेटा बॉक्सिंग मैच के बाद जॉन का फेस कैसा हो गया बेटा, ब्लैक एंड ब्लू हो गया, याद आ गया। तो बेटा बॉक्सिंग में किसी के भी चेहरे को ब्लैक एंड ब्लू किया जा सकता है, ठीक है। तो आप कैसे कहेंगे बेटा बॉक्सिंग में किसी के भी चेहरे को ब्लैक एंड ब्लू किया जा सकता है, यानी कि उसका चेहरा पीटते पीटते काला नीला पड़ जाएगा, it's called black and blue होगा। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट है black eye, a bruise near one eye. बेटा आपने एकदम देखा होगा मूवीज में कि होता क्या था कि जैसे सबसे पहले कॉमिक सीन दिखाने के लिए वो एक हीरो होता है, एक ऐसे बेटा एक मतलब ब्लो मारता है, ठीक है, किसी की आंख पे, और उसके आंख के चारों तरफ एक काला रंग का सर्कल बन जाता है, ठीक है। ये आपने पुरानी मूवीज में जो आपकी एटीन और नाइनटीन ऑफ सेंचुरी के वो थे ना, 90 की और 80 के दशक की थी ना, एटीन और नाइनटीन डिकेड की, उसमें आप देखेंगे बहुत आपको ऐसे सीन्स मिलेंगे। आजकल तो चेंज हो चुका है, आजकल तो फाइटिंग का क्राइटेरिया ही बिल्कुल अलग है। तो आप कहते हो कि उसमें क्या होता था बेटा, एक बार एक ब्लो में ही पूरी आंख काली पड़ जाती थी, तो ब्लैक आई हो जाती थी। तो आप ब्रूज नियर वन साइड, बेटा आंख के पास में ब्रूज पड़ जाना, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट आ जाओ, क्या कहा आपने बेटा, Fred came home from a horrible black eye today but he won't tell us what happened. बेटा आज वो अपनी हॉरिबल ब्लैक आई को लेके आए, यानी कि खूब पीटा गया उसे, काली कर दी आंख मारते मारते, लेकिन घर आके मुंह नहीं खोला कि क्या हुआ है, ठीक है। <laughs> समझ आ रहा है? ऐसा कुछ बच्चे होंगे जिनके साथ कभी हो गया होगा <laughs> स्कूल्स में कि भाई गए, पिट गए, पिट के घर आ गए, कपड़े वपड़े फटे हुए हैं, घर वाले को क्या हुआ, कुछ नहीं, चुपचाप जाने दो बेडरूम में, ठीक है। तो आप लगा लो that's called the black eye, ठीक है। वो थोड़ा मूवीज में ज्यादा दिखा देते हैं, असलियत में ऐसा नहीं होता। After punch of Vijender Singh ji opponent has black eye, बेटा हाँ बिल्कुल ब्लैक आई हो जाएगी उसकी, यानी कि बिल्कुल बेटा एकदम नीला वाला काला वाला घेरा पड़ जाएगा आपके पास। आप ब्लैक आउट, ब्लैक आउट आपको याद होगा बेटा, जब वॉर होते थे पुराने टाइम पे तो पूरी तरीके से ब्लैक आउट कर दिया जाता था। ब्लैक आउट मतलब होता था आ, सर हमें ऑफलाइन क्लास लेना है, आ, मेरा CDS क्लियर हुआ है, एसएसबी का कुछ सजेशन चाहिए। आ, बेटा ऑफलाइन क्लास के लिए तो आपको मुखर्जी नगर आना पड़ेगा, और माही शॉ आपको जो अगर CDS SSB के बारे में पूछना है तो यू हैव टू कॉल, ठीक है। अभी तो बेटा सेशन में मैं बस पढ़ाने पे ध्यान दूंगा, बाकी कुछ बात नहीं करूंगा, ठीक है। मैं बस आपके छोटे मोटे कमेंट एंटरटेन कर सकता हूं, लेकिन मैं समझाऊंगा नहीं कुछ, क्योंकि सेशन बेटा पूरा कंप्लीट करना है। तो ब्लैकआउट का मतलब हो गया this means to either darken by putting out और डिमिंग द लाइट्स और टू क्लोज कॉन्शियसनेस। मतलब देखो दो चीजें हैं बेटा। ब्लैकआउट को पहले तो आप ऐसे समझ लो जैसे मोदी जी ने कहा था पिछली बार, याद आता होगा 5 अप्रैल को, कि सब लोग अपने घर की सारी की सारी लाइट्स ऑफ कर देंगे और थोड़ी देर के लिए बेटा छत पे आ जाएंगे, ठीक है। यही था ना, याद आ रहा है, fifth of April I think so, अगर मैं आ, गलत नहीं हूं तो 5 अप्रैल को ऐसा हुआ था। तो हमने क्या कर दिया था, अपने सिटीज में ब्लैकआउट कर दिया था, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड बेटा ओके ब्लैकआउट। तो आपने क्या लिखा, we had a huge blackout here last night, the whole town was out of power for about 7 hours. बेटा पूरे शहर में ब्लैकआउट हो गया क्योंकि जो पूरा शहर था बेटा 7 घंटे के लिए क्या हो गया, आउट ऑफ पावर था। I don't know what happened to him, he just blacked out, maybe he banged his head. मतलब क्या हुआ बेटा कि कभी-कभी क्या होता है ना कि अगर आपका सिर कहीं टकरा जाए या आपको अचानक से चक्कर आ जाए तो आप कह सकते हो कि ब्लैकआउट हो गया, मतलब मेरी जो कॉन्शियसनेस थी यानी कि मेरी जो चेतना थी वो खत्म हो गई। It is also called blackout. बच्चों समझ आ रहा है बढ़िया से, दैट्स कॉल्ड ब्लैकआउट। ओके हाँ विनीता ठाकुर थैंक यू बेटा, थैंक यू। अगर एक ही बार में याद हो रहे हैं तो बेटा बहुत अच्छी बात है, पर फिर भी देखो हम एक बात बताएं ऑनेस्टली, क्योंकि कोई भी चीज जादू नहीं है। हाँ आप इसको पढ़ लो आराम से, इतनी सारी कहानियां बताते हैं, कुछ ना कुछ कहते हैं याद रहेगा। इसका रिवीजन कर लेना बस 2 बार होली की छुट्टियों में, ठीक है। आपके सारे मुहावरे कलर्स वाले हमेशा के लिए तैयार हो जाएंगे, ठीक। तो थोड़ा सा आसान है, मतलब इतना मुश्किल नहीं है। ब्लैक होल बिल्कुल सही बात है बच्चे, आपने कहा ब्लैक एज स्किलेट। बेटे स्किलेट क्या होता है जरा बताना, देखो कितने बच्चों को आता है।
I use to describe something that is very dirty black with dirt. बेटा कोई चीज बहुत काला है, अब ब्लैक है, डर्टी है, तो क्या आंसर होता है, याद आ रहा है इसका कुछ? बेटा वो वाला पॉट होता है ना जिसमें आप अपनी पूरियां बनाते हैं, ठीक है, जिसको कढ़ाई कहते हैं बड़ा सा, दैट इज कॉल्ड स्किलेट। अब तो याद आ गया। तो क्या होता है, उतना ब्लैक जितना स्किलेट होता है बेटा, ये आ, काला ही रहता है, ठीक है। आ, क्या कहते हैं आपके यहाँ पे, अपने अपने यहाँ का लिख दो बेटा, ठीक है, अपने अपने वर्ड्स लिख दो। कॉलेज का प्रोजेक्ट प्रिपेयर कर रही थी sir, so I got late. अच्छा अनामिका पाठक, कोई बात नहीं है। <laughs> क्या बात है, क्या बात है माधुरी, इतना सब कुछ हुआ है। आ जाओ बेटा। My hands and clothes were as black as skillet and I was only half way through cleaning your garage. मतलब अभी तो आधा ही गैरेज साफ हुआ है, मेरे कपड़े तो इतने काले हो गए जितना तवा होता है, ठीक है, करौची होती है, बहुत बढ़िया, फ्राइंग पैन होता है, पढ़े लिखे बच्चे आगे स्किलेट, ठीक है, <laughs> कढ़ाई हो गया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, ठीक है। सबके यहाँ अलग अलग बोलते होंगे, अपना वाला लिख सकते हैं, ऐसे थोड़ी है भाई, जिसके यहाँ जो कहते हैं, ठीक है, वही तो लिखना होगा। हाँ बेटा, कढ़ाई के जैसे काले हो गए कपड़े, बिल्कुल, तो याद रहेगा एज ब्लैक एज स्केलेट। इसको आप ऐसे भी याद कर सकते हो <clears throat> कि जो बीच में लिखा जाता है ना वर्ड एज ब्लैक एज, यहाँ ये इनका आंसर होता है। जैसे आपने कहा एज वाइट एज स्नो तो वाइट ही होगा, ठीक है ना, एज ओल्ड एज स्टोन तो ओल्ड ही होगा, ठीक, तो ऐसा नहीं है, ओके। <laughs> चलो आ जाओ, बात हैं, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आ जाओ। हाँ बेटा ब्लैक मार्केट, अरे यार ये तो बहुत तुमने सुना है ना, ब्लैक मार्केटिंग चल रही है सर, कोरोना की दवाइयों की ब्लैक मार्केटिंग हो सकती है, तो एक ब्लैक मार्केट भी होती है जहां आपको सब कुछ अवेलेबल होता है जो आपको बाहर नहीं मिल सकता, ठीक है। आपने कहा a term use for places where goods are goods are illegally bought and sold for a profit, ठीक है, जहां आप बेटा सामान को इलीगल तरीके से खरीदो और बेच सकते हैं, ठीक। आपकी मूवीज में नहीं है, अगर आपको पुरानी मूवीज याद आती हैं जो नब्बे के दशक की होती थी, उनमें ब्लैक मार्केट वाला कॉन्सेप्ट बहुत रहता था, एकदम माफिया रहता था बेटा, काला पैसा बहुत होता था वहां पे। तो आपने कहा Jerry use to sell cigarettes from South America on the black market. बेटा क्या करता था, सिगरेट बेचा करता था साउथ अमेरिका से ऑन द ब्लैक मार्केट, ठीक है, ब्लैक मार्केट में। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, black ball someone, black ball someone, किसी को बेटा ब्लैक बॉल कर देना। अब ब्लैक बॉल समवन का मतलब ही क्या होगा, टू एक्सक्लूड और ऑस्ट्रेसाइज समवन, सोशली रिजेक्ट देम। बेटा किसी को ब्लैक बॉल समवन, जैसे कहते हैं ना हुक्का पानी गिरा देना, तो टू एक्सक्लूड और ऑस्ट्रेसाइज। बेटा ऑस्ट्रेसाइज का मतलब होता है किसी को समाज से निकाल देना, सोसाइटी से निकाल देना। हिंदी का एक वर्ड होता है हुक्का पानी गिरा देना किसी का, मूवीज में आपने सुना होगा ऐसा, ठीक है। समवन सोशली, सोशली बेटा समाज से निकाल दो, रिजेक्ट देम उन्हें रिजेक्ट कर दो। आपने कहा their company has been black, क्या कर दिया बेटा, ब्लैक बेल्ट कर दिया। Ever since that scandal was all over the newspaper, no one wants to do business with the, uh, with them anyone. मतलब their company has been blackballed. बेटा उसकी कंपनी को ब्लैक बॉल्ड कर दिया गया, यानी कि आप ऐसे भी कर सकते हो सब ब्लैक बॉल को हम ये कर सकते हैं ब्लैक लिस्टेड बेटा सही है, तो ब्लैक लिस्टेड कर देना या ब्लैक बॉल्ड कर देना बात एक ही है, ठीक, कि किसी को ब्लैक लिस्टेड कर दो या ब्लैक बॉल्ड कर दो, समाज से निकाल दो, ठीक है। वेल डन बेटा, नेक्स्ट वर्ड ट्राई करते हैं, नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट क्या है आ, बेटा, pot calling the kettle black, मतलब क्या हुआ कि जो पॉट है ना बेटा, ये होता है ना पॉट कैटल ब्लैक, इसी को कहते हैं बच्चे pot calling the kettle black, मतलब जो पॉट है ना वो कैटल को क्या कह रहा है, केतली को, कि तुम काली हो। इससे क्या मतलब समझ आ रहा है, this is used when the person who is hypocritically criticizes और accuses someone else is as guilty as the person he और she criticizes और एक्यूजेस। मतलब बेटा कुछ ऐसे लोग जो खुद भी गिल्टी हैं और दूसरों को भी गिल्टी कहते हैं। मतलब किचन में रखे हुए पॉट ना कैटल को कहते हैं कि तुम तो काली हो, भाई जो कढ़ाई है वो भी तो काली ही है, आपने सुना भी होगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ बेटा, that is called pot calling the kettle black. आपने कहा she kept telling me that I shouldn't do that but that is like the pot calling the kettle black as she does does it hard herself too. मतलब जैसे आपने सुना होगा ना कि आपने कहा एक शराबी कह रहा है किसी से शराब मत पिया करो, बहुत बुरी चीज है। एक बंदा जो स्मोकिंग करता है वो लोगों को कह रहा है स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, ये बहुत गलत चीज है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हो गया बेटा कि पॉट कॉलिंग कैटल ब्लैक, जो पॉट है ना वो कॉल कर रहा है कैटल को ब्लैक कि तुम काली हो, जबकि तुम खुद भी काले हो, ठीक है। समझ आ गया, वेल डन बेटा, याद रहेगा, ओके। आ जाओ बेटा आ जाओ, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। आप पता नहीं किस किस का आपस में हुक्का पानी बंद करते रहोगे, सारी चीजें आ, मतलब ऐसा लगता है कि सोशल मीडिया ऐसी है कि यहीं हो जाएगा, ठीक है, यहीं से कह देंगे स्टैच्यू, अगला आदमी स्टैच्यू हो जाएगा, फिर उसे यहीं पे लिखना पड़ेगा कि can I be an statue, ठीक है, तो भाई सही बात है, तो उसको मतलब लिखना पड़ेगा ये बात भी, वरना उसको प, वो पता कैसे चलेगा कि हमने किस किस को स्टैच्यू कर दिया। तो मतलब सोशल मीडिया का एक अलग ही बात है, ठीक है। बहुत बढ़िया बेटा, जो सही है, यहीं से हुक्का पानी गिर जाएगा, यहीं हुक्का पहुंचा दिया जाएगा। इन समवंस ब्लैक बुक्स, बेटा किसी की ब्लैक बुक्स में होना, सुनो भाई दो चीजें समझ लो, एक होती है गुड बुक्स, पहले सुन लो, व्हाइट बुक्स नहीं होता बेटा, you are in my good books, तुम मेरी अच्छी किताबों में हो, मतलब तुम्हारे साथ मेरे बहुत अच्छे रिलेशन या संबंध है, ठीक है। तो आपने कहा कि तुम मेरी अच्छी किताबों में हो, यानी कि तुम्हारे साथ मेरे संबंध बहुत अच्छे हैं, लेकिन तुम तो मेरी काली किताबों में हो, ब्लैक बुक्स में हो। इसका मतलब क्या हुआ कि तुम मेरी ब्लैक लिस्ट में हो या तुम मेरी ब्लॉक लिस्ट में हो। तो <clears throat> टू बी डिसग्रेस और डिसफेवर विद समवन, अब तो समझ आ रहा है भाई, किसी को आप ब्लॉक लिस्ट में डाल देते हैं तो वो ब्लॉक लिस्ट हो गया। आपने कहा ये मेरी काली किताब के अंदर तुम्हारा नाम आता है, ठीक है।
नेक्स्ट आ जाओ बेटा, आप भी कभी ऑनलाइन चैट में आइए। बिल्कुल बेटा, we will get the opportunity, कभी आप मौका तो दो आने का। <laughs> After that argument yesterday I assure you you he will be in a lot of people's black books for quite some time. मतलब आफ्टर दैट आर्ग्यूमेंट यस्टरडे, कुछ आर्ग्यूमेंट के बाद ना जो कल हुआ था, आई एश्योर यू, मैं तुम्हें बता सकता हूँ, he will be in a lot of people's black books. वो आज के बाद बेटा बहुत सारे लोगों की ब्लैक बुक्स में आ जाएगा, यानी कि बहुत सारे लोग उसे पसंद करना बंद कर देंगे, ठीक है। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। इन समवन व्हाइट बुक्स, बेटा व्हाइट बुक्स नहीं है, गुड बुक्स होता है, ठीक है, मिस्टी गुड बुक्स तो होता है। नेक्स्ट आ जाओ आप, ब्लैक टाई इवेंट अफेयर, बेटा ब्लैक टाई पहनने वाला इवेंट या अफेयर, एक ऐसा इवेंट या अफेयर जब आप ब्लैक टाई पहनते हैं तो क्या होगा बेटा, a formal event where male guest wear black bow ties with tuxedos, बेटा एक तरीके का सूट होता है, आपने देखा होगा, फॉर डिनर जैकेट। मतलब एक फॉर्मल इवेंट होता है जब आप पूरी फॉर्मल ड्रेस पहन के जाते हैं, आपका ब्लैक टाई लगा रहता है यहाँ पे, ठीक है, और आप बेटा टक्सीडो पहन के जाते हैं तो आपको पता होगा कि पूरी ड्रेस पहनी जाती है। अगर कोई ऑफिशियल कोई अरेंजमेंट है, कोई फॉर्मल इवेंट है, तो वहां से कहते हैं ना कि सब लोग फॉर्मल आएंगे, ठीक। आपने कहा the award ceremony will be a black tie event, सही बात है, अवार्ड सेरेमनी में आप पूरे कंप्लीट अपनी सही ड्रेस पहन के जाते हो। The award ceremony will be a black tie event, so we will have to buy a smart suit, my wife is going to wear her purple ball gown, ठीक है ना, बॉल गाउन मतलब ऐसा बड़ा सा गाउन होता है, वो उसे पहनने वाली है, तो समझ आ गया। तो ब्लैक टाई इवेंट वो है जिसमें आप पूरे सूटेड बूटेड होके जाते हो बढ़िया से, और जिसमें आप जैसे आपका मतलब कन्वोकेशन है, डिग्रीज मिलती हैं, आपको इंटरव्यू में जाते हैं तो आप कह सकते हो कि ब्लैक टाई इवेंट है, मैं इंटरव्यू में जा रहा हूँ, ओके ओके, समझ आ रहा है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, I never had been black book of teachers, बिल्कुल सही बात है बेटा, यू शुड नॉट बी, और किसी की भी ब्लैक बुक में नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है बेटा ब्लैक शीप, ये तो पढ़ रखा है ना, Baba black sheep do have you any wool, yes sir yes sir, three bags full, one for the master, one for the dame, one for the little girl who lives down the lane. याद आ रही है पप्पू? ठीक है, आ जाओ समझाते हैं बेटा। <laughs> तो ब्लैक शीप कौन होता है बेटा? ऐसा इंसान, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप किसी भी मीडियम से हैं तो आपने ब्लैक शीप जरूर पढ़ा होगा, स्कूल में बहुत पढ़ाते थे टीचर ब्लैक शीप। आ, हमारे स्कूल के टीचर्स को भी ये एक ही मुहावरा शायद याद था, वो ज़्यादातर बच्चों को ब्लैक शीप ही चिल्लाते रहते थे। <laughs> Use to describe a person who is the odd one out, मतलब जो अलग तरीके का है, ऑफ अ ग्रुप और doesn't fit in with others around them. Uh, this could also be used to talk about someone who is a disgrace or embarrassment to their group, मतलब जिसकी वजह से बेटा बेइज्जती हो जाए घर की, घर वाले भी अगर आप सही काम नहीं करते तो कह सकते हो ना हम सब तो कामयाब है, ये बैठा है ना एक हमारे घर में ब्लैक शीप।
ठीक है। <laughs> इसने हमारी नाक कटवा रखी है, ये हमारे घर में ब्लैक शीप है, काला धब्बा हमारे घर पे, बाकी सारे तो मेहनती हैं, ठीक है। घर वाले कहते हैं चार लड़के हैं मेरे, तीन तो कामयाब है, चौथा वाला बैठा ये ब्लैक शीप है, ठीक है। तो बाबा ब्लैक शीप याद आया बेटा, लेट्स सी आ जाओ। तो I have always been the black sheep in my family, बिल्कुल सही है, मैं हमेशा बना रहा बेटा ब्लैक शीप, बदनाम आदमी अपने परिवार में। I have a completely different personality to all of them and we don't even look the same. और बेटा मेरी अलग ही पर्सनालिटी थी, जीने का तरीका था, तो इसका मतलब मेरी कभी उनसे बनी ही नहीं। बिल्कुल सही बात है बेटा, ठीक है ना। कुछ लोग हो सकते हैं अपने घर में ब्लैक शीप, आप बताएंगे नहीं कौन है वो, ठीक है, कोई बात नहीं है, छुपा के रखें, अपने आप को प्रूव करें कि आप ब्लैक शीप नहीं है, ठीक है। हो सकता है वो घर वालों का परसेप्शन हो थोड़ी देर के लिए, वो बाद में खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाओ बच्चे, इन द ब्लैक होना। इन द ब्लैक का क्या मतलब बच्चे, मीनिंग सक्सेसफुल और प्रॉफिटेबल, मतलब कोई चीज का प्रॉफिटेबल है, सक्सेसफुल हो। जैसे their company has been in the black ever since the new CEO took over and changed it all around. देखो मैं आपको बताऊं, ऐसे मुहावरे बेटा जरूर याद कर लेना, जैसे ये वाला, अभी तक मुझे ये वाला लगा जिसको मैं आपको मार्क करा रहा हूं, लिख लो कहीं पे बेटा। इन द ब्लैक जब आएगा तो आपके पास दो वर्ड मिलेंगे, सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल, प्रॉफिटेबल और अनप्रॉफिटेबल। तो मैं आपको बता रहा हूं कि आप ब्लैक वर्ड को हमेशा नेगेटिव जोड़ते हैं, तो इसका आंसर आप या तो अनसक्सेसफुल मार्क करेंगे या फिर अनप्रॉफिटेबल मार्क करेंगे, ठीक है, नॉन प्रॉफिटेबल। तो मैं आपको बताऊं कि their company has been in the black ever since the new CEO took over the and changed it all around. इसका मतलब ये एक पॉजिटिव मुहावरा है कि हम बेटा सक्सेसफुल हैं और वी आर नाउ प्रॉफिटेबल, ठीक है। तो ऐसे वर्ड्स बेटा और भी हैं, कुछ आएंगे, उन्हें याद करना ज्यादा जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट बेटे में पिच ब्लैक। बेटा पिच ब्लैक क्या होती है? Another term for somewhere that is very dark and you are unable to say anything. बेटा पिच ब्लैक का भी मतलब वही होता है जैसे आपने क्या कहा था, ब्लैकआउट था। आपने कहा I was afraid to go down stairs, the whole house was pitch black and very quiet. बेटा बिल्कुल पिच ब्लैक है, यानी कि पूरी तरीके से अंधा। अब एक बात सुनो, आप पिच तो जो होती है, पिच को आप ऐसे समझ लो, पिच क्या है बेटा, रोड ही तो है, सड़क, और सड़कें कैसी बनी होती हैं, ब्लैक कलर की, तो इतनी ब्लैक जितनी रोड होती है। तो बेटा रात में तो रोड बिल्कुल काली होती है और काली हो जाती है, दिखती नहीं है। तो आपने कहा पिच ब्लैक हो जाना, यानी कि बिल्कुल ब्लैक हो जाना, बिल्कुल अंधकार में भर जाना, it is called pitch black, ठीक है। हाँ बेटा पिच ब्लैक। नेक्स्ट आ जाओ, कोई एक्सरसाइज भी होती होगी बिल्कुल। तो I was afraid to go out down stairs, the whole house was pitch black and very quiet. बेटा बिल्कुल अंधेरा हो रखा था और बहुत शांत था, मतलब हो सकता है डर भी लग रहा हो। नेक्स्ट आ जाओ, सेल अंडर फॉल्स कलर्स। बेटा समझ लो, मैं समझाऊंगा जैसे। बेटा सेल का मतलब क्या होता है, देखो सेल का मतलब होता है बेटा नाव चलाना। क्या मतलब होता है इसका बेटा, इसका मतलब होता है नाव चलाना, सेलिंग होता है ना। अब बेटा आप नाव चला रहे हो, अंडर माने नीचे हो गया, फॉल्स माने झूठे, और कलर्स माने क्या होता है, अगर याद आता हो तो बेटा कलर्स माने होता है फ्लैग।
कलर्स माने होता है बेटा फ्लैग। इसका मतलब आप बेटा झूठा झंडा लगा के नाव चला रहे हो। अब ये कॉन्सेप्ट क्या बना? ये कॉन्सेप्ट ऐसे बना बेटा, जितने भी इन्वेडर्स होते हैं, यानी कि बेटा जो लोग दूसरे देशों में घुसते हैं छुप छुप के, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, जो इन्फिल्ट्रेशन, जो इन्फिल्ट्रेशन करते हैं बेटा, ये क्या करते हैं, ये अपनी आइडेंटिटी को हाइड कर लेते हैं। मानो कोई इंडिया के सरहद में घुसना चाह रहा है तो अपनी बोट के ऊपर इंडिया का फैन वो लगा देगा फ्लैग, ठीक है, तो जल्दी से पता ही नहीं चलेगा कि ये बोट इंडिया की है या मतलब कहीं बाहर की है, ठीक। तो आपने क्या कहा, to pretend to be something that one is not, अपने आप को बेटा ऐसा बहाना शो करना जो आप नहीं हैं। तो आपने कहा our team leader seems to be a sailing under false colours, I don't think he really understands what he suppose to be doing. मतलब भाई हमारा जो लीडर है ना, हमने जिसको लीडर बना रखा है, कैप्टन बना रखा है, मुझे ऐसा लगता है बेटा सेलिंग अंडर फॉल्स कलर कि वो प्रिटेंड कर रहा है अच्छा होने का, जबकि वो ऐसा है ही नहीं, उसको पता ही नहीं है what to do what not to do. In guise of बेटा बिल्कुल बेस बदल लेना, अपनी बातों को छुपा लेना। बहुत अच्छे बच्चों, सेशन को एक बार लाइक और शेयर कर दो, बहुत बढ़िया, वेल डन गाइस, बहुत अच्छे, एकदम सही है। सेशन को बेटा बस लाइक और शेयर करते जाओ, ठीक है, सब बच्चे जुड़े रहें और जितने जुड़े हुए हैं बेटा really thankful to all those guys कि आपने इतना ट्रस्ट दिखाया बेटा, और पूरी कोशिश करें कि आपको ये सारे वर्ड याद रहेंगे। अब देखो टू बी ग्रीन, अब मैंने क्यों कहा था बेटा कि जिन्होंने पीपीटी बनाई है, I should be thankful to those people, क्योंकि आप देखो जब ग्रीन कलर की बात हुई तो बेटा उन्होंने ग्रीन ही कलर यूज किया है। तो आप देख सकते हो बेटा कितनी क्रिएटिविटी और कितनी मेहनत के साथ इस पीपीटी को बनाया गया है। तो टू बी ग्रीन बेटा हरा हो जाना, टू बी ग्रीन यानी कि हरा हो जाना, ग्रीन आ गया आप, ठीक है। तो बेटा होली बढ़िया चल रही है, सच बताओ बेटा, नीले रंग लगा दिए, काले रंग लगा दिए, ठीक है, लाल भी कुछ रंग लग चुके हैं, सफेद वाला वो चमकी कलर भी लग चुका है, काले के बाद ऊपर से लगा देते थे तो चमकी कलर भी आ चुका है अब तक। अब हरे रंग की होली आ गई है, तो आप देखते जाओ सारे रंग बेटा आपको यहाँ मिलने वाले हैं, ठीक है। और बाद में आपके रंग उतार भी देंगे, जब छुट्टी करेंगे तो रंग उतार के आपकी छुट्टी करेंगे, घबराओ मत, ठीक है। जाओ मतलब नहला धुला के आपको घर भेजेंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं सर आपने बस रंग लगा के भेज दिया, नहीं बेटा पूरा रंग लगा के उतार के तब भेजेंगे, ठीक है। आ जाओ। तो हमने क्या कहा कि आ, बेटा to use to describe someone who is immature और इनएक्सपीरियंस। बेटा टू बी ग्रीन, अभी तो तुम नए नए हो, ये जो ग्रीन होता है ना उसके साथ आता है, जो बर्ड निकलती है ना वो अभी नई नई होती है, वो बड़ी ग्रीन होती है, ठीक है। तो आपने कहा बेटा टू बी ग्रीन, आपने कहा he can be rather green sometimes, I don't think he is ready to be promoted to a higher position yet. मतलब यार मुझे वो लगता है कि कहीं कहीं जैसे मानो कोई कंपनी का मालिक है, वो कहता है मेरा बेटा आपसे इस कंपनी का मालिक होगा, तो आप कहते हो ना यार लगता है नहीं, इसको नहीं प्रमोट करना चाहिए, मुझे अभी ये थोड़ा सा क्या लगता है बेटा, थोड़ा ग्रीन दिखाई देता है, ठीक है। ओके वेलकम बेटा। तो हमने क्या कहा अशोक कि हमने ये कहा कि यार तुम मुझे थोड़े से अभी ग्रीन दिखाई देते हो, यानी कि इमेच्योर दिखाई देते हो, ऐसी मैच्योरिटी तुम्हारे अंदर नहीं है, ठीक है।
क्या बात है, क्या बात है नूरी मुशर्रफ, आज बेटा क्या बात है कि हम बोल बैठे हैं चुपचाप सुनने के लिए। बेटा ग्रीन हो जाना विद एनवी, एनवी मतलब क्या होता है बेटा? एनवी होती है शत्रुता, ठीक है, नाराजगी कि आपके पास में कुछ है और मैं चाहता हूं मेरे पास भी वो हो, ठीक है, तो आपने एनवी कर दिया। तो use to describe someone who is extremely jealous, full of envy. बेटा आप बहुत ज्यादा जेलस हैं, तो मतलब वैसे हम जेलसी में बेटा लाल पड़ जाते हैं, काले पड़ जाते हैं, कहते हैं ना गुस्से में काला पड़ गया इंसान, लेकिन इंग्लिश में बेटा हरा पड़ जाता है। इतना अंतर याद करेंगे ना भाई, अगर आप हिंदी में कहते हो तो कहते हो ना काला पड़ रहा है भाई गुस्से में, लेकिन इंग्लिश में आदमी हरा हो जाता है गुस्से में, ठीक है, या जेलसी में। तो आपने कहा when we were children, जब हम बच्चे थे ना, my older brother always used to go green with envy if my dad brought bought uh, something for me and not for him. तो जब डैड मेरे लिए कुछ लेके आते थे ना, तो मेरा भाई जो था ग्रीन विद एनवी हो जाता था, ठीक है। तो बेटा अब आप कह सकते हैं ना कि क्यों हरे हो रहे हो एनवी में, <laughs> आधा आधा इंग्लिश हिंदी बोल दिया करो, अब वो ढूंढता रहेगा कि इसका मतलब क्या है कि क्यों हरे हो रहे हो भाई एनवी में, आराम से रह लो, तुम्हारे लिए भी चीजें आएंगी, क्यों घबरा रहे हो, ठीक है। तो green with envy is the correct answer. गुस्से में लाल हो जाते हैं सर, तो बेटा लाल हो जाते हैं लेकिन इंग्लिश में हरे होते हैं, एकदम काला भी पड़ जाता है बेटा, लाल होते होते फिर आदमी काला पड़ जाता है जब गुस्सा बहुत ज्यादा आ जाता है, ठीक है। <laughs> हाँ तो बेटा लाल के बाद भी काला भी होएगा अशोक, टेंशन ना लो, जब हरा हो सकता है तो बेटा काला भी हो सकता है। <laughs> सही ना अशोक भाई, देखो जब गुस्से में आदमी नाराजगी में हरा हो सकता है तो लाल तो होता ही है, मैं कह रहा हूँ काला भी हो सकता है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, टेंशन मतलब आ जाओ नेक्स्ट पढ़ लो, आपको समझ आना चाहिए। नेक्स्ट पढ़ते हैं, give someone the green light या गेट द ग्रीन लाइट, मतलब किसी को बेटा ग्रीन लाइट देना और get the green light, green light का मिल जाना, मतलब when someone receives और is given permission to go ahead with something. सही बात है बेटा कि आपने कहा ना, आपके घर वालों ने पूछा कि चले जाएं घूमने और पापा ने कह दिया चले जाओ, तो आपने कह दिया कि भाई ग्रीन लाइट मिल गई, ग्रीन सिग्नल मिल गया बेटा, ग्रीन सिग्नल तो याद आ रहा होगा, रेड सिग्नल है घर की तरफ से, यानी कि घर वाले जाने नहीं देंगे, और ग्रीन सिग्नल है घर की तरफ से, या ऐसा कहते हैं ना मम्मी की तरफ से तो ग्रीन सिग्नल है, बस एक बार पापा से बात और करनी है। Same is your, so we have been giving the green light, green the light by the marketing executive to go ahead with the new advertising campaign, मतलब we got the green light बेटा, हरा सिग्नल मिल गया है, यानी कि बस अब काम शुरू करना है, गेट परमिशन। बिल्कुल सही है, हंड्रेड परसेंट, क्या बात है बेटा, हंड्रेड परसेंट गेट परमिशन ही है। आ, बेटा grass is always greener on the other side, बड़ा काम का है, जो घास है ना बेटा वो ज्यादा हरी होती है ऑन द अदर साइड, मतलब जब हम यहाँ बैठे ना ग्राउंड में तो हमारी घास लगती है बड़ी सूखी सूखी है, जब आप कभी सर्दियों में जाते होगे ना घास पे बैठने, तो हम जहाँ बैठे होते हैं लगता था हमारी वाली सूखी है तो वो कितनी हरी हरी घास में बैठे हैं, फिर वहां जाते तो लगता था नहीं पहले वाली ज्यादा अच्छी थी। तो सही है ना बेटा, grass is is always greener on the other side. दूर के ढोल सुहावने लगते हैं। आपने कहा use to describe a place that is far away and better than where you are now और another person situation that is very different from your own. मतलब सीधी सी बात है, हमें दूसरे की थाली में घी ज़्यादा दिखाई देता है, हमें दूसरे लोग ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं, ठीक है। तो वही होता है बेटा कि grass is always greener on the other side. He realized that the grass is always greener on the other side when he saw that his new job was not perfect and had its own problems too. मतलब he realized that उसे realize हो गया कि जो grass है ना वो always greener on the other side, मतलब दूसरी तरफ हमेशा अच्छी लगती है। When he saw that his new job was not perfect, कि उसकी जो नई जॉब है ना वो परफेक्ट नहीं है। जॉब चेंज करी और पता चला कि बेटा पहले से ज्यादा अब फंस गए। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट है आपका ग्रीन बेल्ट। बेटा ग्रीन बेल्ट क्या होता है, ध्यान से सुनो बेटा। नेक्स्ट है आपका ग्रीन बेल्ट। ग्रीन बेल्ट क्या होगा भाई, हमने कहा an area of fields and trees around a town. बेटा ये तो बहुत आसान है, जैसा आपने सुना होगा ना कि अगर शहर अब नए बसते हैं तो उसमें ग्रीन बेल्ट एरिया छोड़ा जाता है जहां आप सिर्फ हरियाली लगा सकते हो। तो आपने क्या कहा, our city has a policy of increasing the green belt around it. बेटा हमारा शहर की पॉलिसी है कि हम इसके चारों तरफ ग्रीन बेल्ट लगा दें, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ आप बेटा, ग्रीन थंब या ग्रीन फिंगर। बेटा ग्रीन थंब या ग्रीन फिंगर कौन होती हैं? ऐसे लोग बेटा जिनके जिनके अंदर ना बहुत ज्यादा टैलेंट होता है पेड़ पौधों को उगाने का, या जो बहुत ज्यादा बेटा लव होता है ट्रीज को लेके, ठीक है, ठीक है। क्या बात है डीके शर्मा, क्या है बेटा, कहाँ से ढूंढ के लाते हो इतनी चीजें। Used to describe someone with a talent for gardening, having the ability to make plants grow. तो बेटा used to describe someone with the talent for gardening, बेटा गार्डनिंग का आपका बहुत अच्छा टैलेंट है, having the ability to make plants grow, और आपके अंदर बेटा एबिलिटी है कि आपके बेटा प्लांट्स को ग्रो कर सकते हो। यू आर ग्रीन थंब, मतलब तुम ग्रीन थंब हो, तुम्हें गार्डनिंग की बहुत अच्छी नॉलेज है, हॉर्टिकल्चर की बहुत अच्छी नॉलेज है। This garden used to look so beautiful when my mum lived here. जब मेरी मदर रहती थी, she definitely had a green thumb. I wish I did too. भाई उनका बहुत अच्छा एक्सपर्ट हैंड था बेटा गार्डनिंग में, और हो सकता है कि मुझे भी ऐसा होता, ठीक है। अच्छा मेरे को है सर, तो बेटा सोच के क्यों बता रहे हो सनत, खुश होके बताओ, ठीक है बेटा, खुश होके बताओ, है ना, ऐसी क्या बात है। देखो अब कौन सा कलर आ गया बेटा, अब आ गया पिंक कलर। अभी भी बहुत बच्चों को पसंद होगा पिंक कलर, तो बेटा हमारे पास पिंक नहीं है, हम रेड से लिखेंगे अब, ठीक है। अब बेटा टिकल्ड पिंक, अब पिंक कलर की बात होगी, तो बेटा टिकल्ड पिंक का मतलब हो गया to be very pleased, thrilled और डिलाइटेड अबाउट समथिंग। बेटा बिल्कुल पिंक हो जाना, खुशी में एकदम, कहते हैं ना खुशी में ब्लश कर जाता है कि आदमी के एकदम गाल एकदम पिंक कर गया, तो आपने कहा tickled pink, very pleased, thrilled और delighted about something. Anna was tickled pink that her fiance had made such an effort for her birthday. बेटा वो क्या थी, वो टिकल्ड पिंक थी, समझ गए बेटा, बिल्कुल खुशी से लाल पड़ गई।
That her fiance had made such an effort for her birthday, कि उसके फियांसे ने बेटा उसके बर्थडे के लिए इतना अच्छा अरेंजमेंट किया, ठीक है। My father is green thumb but I have no any clear fingers, ठीक है, बहुत, बहुत अच्छे दिव्या, कहाँ से बनाते हो, तो समझ आ रहा है बच्चे। ओके, नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट आपका बच्चे सिंक पी एलिफेंट्स। आप ये बताओ पिंक कलर के एलिफेंट्स होते हैं बेटा? दो तो सुने मैंने, व्हाइट एलिफेंट्स होते हैं हमारे यहाँ मिलते हैं ग्रे से, ठीक है, वो होते हैं, और ब्लैक हो सकता है, लेकिन ये पिंक एलिफेंट्स आपने देखा होगा। ये बहुत बार मुहावरा पूछा गया है एग्जाम्स में। क्या है इसका मतलब? When someone sees things that are not really there because they are in their imagination. बेटा बी इमेजिनेटिव, यानी कि आपने कहा कि मुझे आप पिंक कलर के हाथी दिखाई देती हैं, तो कोई कहेगा कि बेटा तो सपना ही हो सकता है, दुनिया में तो पिंक कलर के हाथी नहीं है, ठीक है। तो आपने क्या कहा बेटा, पिंक हाथी दिखाई देना। Anyone who hears his story thinks he sees pink elephants, it is just such a far fetched story and very hard to believe. मतलब जो भी उसकी कहानी सुनता है ना, वो कहता है he sees the pink elephants, भाई इसने तो कहीं पिंक कलर के हाथी देख लिए, यानी कि इसने तो बेटा इमेजिनेशन बना रखी है, इसको कुछ नहीं पता क्या आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट है आपका पिंक स्लिप। बेटा देखो ये कई बार पूछा गया, अब आप देखना ये कंफ्यूजिंग है। जैसे पिंक एलिफेंट याद आएगा, पिंक स्लिप, पिंक का मतलब हम समझते हैं कि पॉजिटिव वर्ड है, लेकिन इस वर्ड को सुनते ही आपका दिमाग खराब हो जाएगा। A termination notice receive from a job, बेटा जो जॉब का टर्मिनेशन नोटिस मिलता है ना, इसको आप पिंक स्लिप कहते हैं, ठीक है। जबकि हमें लगता है तो, तो यह रेड लेटर होना चाहिए था, ये बेटा पिंक स्लिप होती है, बहुत काम का, इसे नोट कर लेंगे। पिंक स्लिप मिल जाना यानी कि आपको टर्मिनेशन लेटर मिल जाना। क्या आंसर हुआ? They gave me my pink slip last week, so I have got to find a new job now. भाई पिछले हफ्ते उन्होंने मुझे मेरी पिंक स्लिप दे दी, यानी कि मेरा टर्मिनेशन लेटर थमा दिया, अब मुझे दूसरी जॉब सर्च करनी होगी। Okay, that is called the pink slip. बेटा समझ आ गया, it's called your pink slip. Okay, next आ जाओ बेटा, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है in the pink of something. बेटा किसी के पिंक में होना, in the pink of something, in a very good health, बेटा बहुत अच्छी हेल्थ में होना। वैसे जो पिंक कलर होता है बेटे पॉजिटिव ही होता है, अगर आप पिंक कलर में हैं तो इसका मतलब आप ये समझ लो कि आप पॉजिटिव वाइब देते हैं, आप हेल्दी हैं। वही लिखा गया बेटा इन द पिंक होना यानी कि बहुत हेल्दी होना। आपने कहा my grandmother looked very, looked ever so well when I saw her, she was in pink of condition. बेटा in the pink of condition है यानी कि वो हमेशा बेटा मुझे हेल्दी दिखाई देती है जब भी मैं उन्हें देखती हूँ, तो she is in the pink of condition होगा। तो इन द पिंक होना यानी कि अच्छी कंडीशन में होना, याद रहेगा बेटा, इन द पिंक होना यानी कि अच्छी कंडीशन में होना, ठीक है। एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दें।
पिंक कंप्यूटर, क्या बात है बेटा, पिंक कंप्यूटर कौन डिमांड करता है बेटा, जो and to be shown the red card, बेटा किसी को रेड कार्ड दिखा देना। अब रेड कार्ड दिखाना मतलब बेटा this derives from the football terminology and means to be dismissed from your job. बेटा आपने अगर फुटबॉल देखा होगा तो फुटबॉल में जब कोई रूल तोड़ता है तो उसको रेड कार्ड दिखा देते हैं, इसका मतलब वो बेटा वहां से निकाल दिया जाता है, उसको टर्मिनेट कर दिया जाता है। It is called the red card. Okay, तो आपको कोई भी बेटा रेड कार्ड दिखा सकता है, कोई रेड कार्ड दिखा, कार्ड दिखा के सर आपकी क्लास में बच्चे बहुत एंजॉय करते हैं, थैंक यू बेटा, थैंक यू। तो रेड कार्ड दिखा के बेटा आपको क्लास से निकाला जा सकता है। तो आपने कहा the company accountant was shown the red card after they found out he was using company money for personal gain. बेटा कंपनी के अकाउंटेंट को रेड कार्ड दिखा दिया गया क्योंकि वो कंपनी के अकाउंट को पैसे को बेटा पर्सनल यूज के लिए शो कर रहा था। मैं आपको बताऊं, देखो दुनिया कितनी बदल चुकी है बेटा, हम आपको रेड कार्ड नहीं दिखा पाते, हम आपको ब्लॉक कर देते हैं। <laughs> सही है ना बेटा, हम आपको, हमारी कंपनी आपको कोई रेड कार्ड नहीं दिखाती है, सीधे सीधे ब्लॉक कर देती है अगर आप बदतमीजी करोगे तो, ठीक है। सो बस ये समझ लो कि ये जो रेड कार्ड है ये आपके लिए ब्लॉक है, ठीक है। आजकल ब्लॉक होते हैं, पहले रेड कार्ड दिखा देते हैं, फुटबॉल में रेड कार्ड ही दिखाएंगे, वहां कोई ब्लॉक नहीं होता। आ जाओ, हाँ, to be in the red, बेटा रेड में होना, देखो ये काम का है बहुत बढ़िया सा। अब to be in the red का मतलब ये नहीं हुआ लाल कलर में पड़े रहना बेटा। टू हैव एन ओवरड्राफ्ट, आपके पास ओवरड्राफ्ट बहुत सारा पैसा चढ़ा हुआ है, बी इन डेट आप कर्जे कब्जे में है बैंक के, और ओन टू इंस्टीट्यूशन और सम मनी, बेटा तो आपके पास पैसे की कमी है, इसको आप कहते हो आप किस में है, रेड में है। बेटा बी इन रेड मतलब कर्जे में होना, आउट ऑफ रेड कर्जे के बाहर निकल जाना। तो आपने कहा I have got three credit cards bills to pay off at the moment, I hate being in the red. बेटा मतलब मैं हमेशा हेट करता हूं बीइंग इन द रेड, कर्जे में होने को, लेकिन मुझे अभी तीन क्रेडिट कार्ड के बिल चुकाने हैं। ओके, नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट क्या है, आउट ऑफ द रेड। बेटा समझ आ गया, आउट ऑफ द रेड का मतलब क्या होता है, be out of the debt. बेटा आप कर्जे के बिल्कुल बाहर हैं, आपके ऊपर कोई कर्जा नहीं है, आप कर्जे से बाहर हैं, आउट ऑफ रेड हैं, तो रेड मतलब कर्जे के लिए आता है। तो आपने कहा our company is finally out of the red now, we have managed to pay back our loan and now we are making profit. बेटा हमारी कंपनी आउट ऑफ रेड है और हमने लोन पे कर दिए हैं और अब हम मजे से जी रहे हैं। नेक्स्ट आ जाओ, अ रेड फ्लैग। बेटा रेड फ्लैग क्या होता है, देखो अब ये प्रॉपर रेड कलर है। बेटा रेड फ्लैग क्या होता है, आपने कहा a signal that something is not working properly और करेक्टली, यानी कि आप किसी को रेड फ्लैग दिखा देते हैं। तो रेड कार्ड करना, टर्मिनेट कर देना, रेड फ्लैग दिखा देना, किसी चीज को स्टॉप कर देना क्योंकि वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, जैसे आप रेड लाइट की बात करते हैं। The fallen trees along the road raised a red flag for the safety inspectors. क्या हुआ बेटा, एक रेड फ्लैग रेज कर दिया सेफ्टी इंस्पेक्टर्स के लिए क्योंकि काम जो था बेटा वो रुक गया, ट्रैफिक कैसा हो गया, रुक गया, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, बहुत अच्छे।
ओके, नेक्स्ट आ जाओ बेटा। नेक्स्ट है ब्लड रेड। बेटा इतना रेड जितना ब्लड होता है, मतलब use to describe the deep red colour of something. बेटा किसी चीज का कलर बहुत रेड है। आपने कहा she was wearing a beautiful cocktail dress with blood red lipstick to match, मतलब she was wearing a beautiful cocktail dress. बेटा उसने बहुत सुंदर कॉकटेल ड्रेस पहन रखी है विद ब्लड रेड लिपस्टिक, उसकी लिपस्टिक का कलर बेटा ब्लड रेड है जो उससे मैच करता है, तो it is called blood red. ठीक है, तो ब्लड रेड होता है बेटा उतना रेड जितना ब्लड का कलर होता है। नेक्स्ट है आपका रेड हॉट। बेटा रेड हॉट क्या होता है? Something new and exciting creating much demand. बेटा कुछ बहुत नया, बहुत एक्साइटिंग है और बहुत डिमांड की बात करता है, that is called, that is called बेटा रेड हॉट। आपने कहा the new video game is red hot, some fans have been waiting outside stores for days to get a hold of them. बेटा नया जैसे एप्पल का फोन आता है ना, तो आपने देखा होगा बेटा वो रेड हॉट बन जाता है इंडिया में भी, क्योंकि लोग उसकी बड़ी बेसब्री से इंतजार करते हैं कि वो कब आएगा। ठीक है, ओके नेक्स्ट आ जाओ बेटा। idioms होते हैं जो एक मतलब कई सारे वर्ड्स का कॉम्बिनेशन होता है जिनसे आपको स्टोरी फैच कर सकते हैं, जो हिस्टोरिकल स्टोरीज से बनाए गए मुहावरे होते हैं आजम। और जो phrases होते हैं ना, कोई भी दो शब्द मिलके एक अलग मीनिंग को क्रिएट कर लेते हैं, that is called the phrase. मुहावरा बिल्कुल अलग चीज है, जैसे ये रेड हॉट है बेटा, ये मुहावरा है, या आपने कहा एक्लिस हील है, वो मुहावरा है। ठीक है, जैसे लुक आफ्टर है, ये आपकी phrase हो जाएगी। ठीक है, तो phrases अलग होती हैं और मुहावरे अलग होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आया, थोड़ा सा डिफरेंस होता है बेटा। रेड हेरिंग, हेरिंग क्या होती है? अ काइंड ऑफ फिश होती है बेटा। ये क्या है? ये एक तरीके की फिश होती है। अब मैं आपको बता रहा हूँ ये कैसे आप याद रख पाएंगे, सुन लो बेटा। इसका कलर रेड नहीं होता है, तो कभी-कभी क्या होता है ना कि ये मतलब ऐसा माना जाता था कि जो, जो से मतलब फिशरमैन जब जाते थे ना फिश को पकड़ने के लिए, ठीक है, तो ना कभी-कभी बेटा समुद्र में रेड हेरिंग दिख जाती थी और ये क्या करते थे, अपनी उस मछलियों को छोड़ के उसके पीछे लग जाते थे कि इसको पकड़ लेते हैं, तो ये सबसे अलग है। तो ये तो an unimportant matter that misleads everyone and draws attention away from the main subject. समझ आ गया कि आप जो काम करने गए हो, आप मछली पकड़ने के लिए गए और आपको पता है कि रेड कलर की मछली नहीं होती है और आपको रेड हेरिंग दिख गई, तो आपने क्या करा कि जो आपका मेन जॉब था ना मछली पकड़ना, आप उसे छोड़ के दूसरे कामों में लग जाते हैं। ठीक है, तो आपने क्या लिखा, आपने कहा unfortunately that witness was just a red herring. बेटा वो जो विटनेस था ना वो बस रेड हेरिंग था। She had no justification to her story, उसके पास कोई जस्टिफिकेशन नहीं है उसकी स्टोरी के लिए। And it was a waste of valuable time, और that is only the waste of valuable time होगा। जैसे अगर हम लोग अभी क्लास पढ़ रहे हैं, ठीक है, और कोई बच्चा किसी दूसरे मैटर की बात करे और सारे बच्चे उसको सपोर्ट करने लग जाएं, तो समझ लो बेटा वो जो आइडिया था ना वो आप सबके लिए क्या था, रेड हेरिंग था, यानी कि आप अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी कि पढ़ने से चूक जाते हैं। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, रेड इन द फेस क्या होता है? शर्म से चेहरे का लाल पड़ जाना। रेड इन द फेस, ये हिंदी में बोलते हैं ना बेटा कि उसका शर्म से चेहरा लाल पड़ गया। तो शर्म कब आएगी? जब बुरे काम करोगे तो बेटा शर्म आएगी।
तो आपने कहा शर्म से चेहरा लाल पड़ जाना, become embarrassed, E M B A double R A double S E D, embarrassed, यानी कि शर्मिंदगी को महसूस करना। तो आपने कहा I went red in the face when the teacher told me off in front of everyone for arriving late. जब टीचर ने मुझसे कहा कि यार तुम हमेशा लेट ही आते हो, तुम्हारे लिए क्या स्कूल घर लेके आ जाएं, तो मेरा चेहरा बेटा बिल्कुल शर्म से लाल पड़ गया। ठीक है, तो मेरा चेहरा शर्म से लाल पड़ गया, समझ आ रहा है कि चेहरे का शर्म से लाल पड़ जाना यानी कि आपने कोई गलती की और आपने किसी, किसी ने आपकी बेइज्जती कर दी तो आपका चेहरा शर्म से लाल पड़ जाता होगा, ऐसा आप कह सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ बेटा। रेड आई किसकी होती है, लाल लाल आंखें किसकी होती हैं? वैसे तो मॉनेस्टर की होती हैं। आपने कहा a journey that leaves late at night and arrives early in the morning. बेटा रेड आई एक ऐसी जर्नी भी होती है जिसमें आपकी आंखें लाल पड़ जाती है क्योंकि आपने बहुत लेट नाइट तक ड्राइव किया होता है, जर्नी की होती है और सुबह बहुत जल्दी उठ के आप फिर दोबारा से अपनी यात्रा को, जर्नी को शुरू कर देते हैं, उसको हम कहते हैं रेड आई। वैसे मॉनेस्टर की आंखें भी लाल ही होती हैं। ठीक, तो आपने क्या लिखा, we had to catch the red eye fight, uh, flight, sorry, we had to catch the red eye flight last night and I am completely exhausted now. अब मैं पूरी तरीके से थका हुआ था और मुझे बेटा रेड आई फ्लाइट पकड़नी पड़ी, यानी कि सुबह सुबह जल्दी से एक फ्लाइट पकड़नी पड़ी। रेड लेटर डे, ये भी एक ऐसा मुहावरा है जो इस क्लास के हर बच्चे को पता होगा, ऑस्पिशियस डे, क्योंकि जब हम किसी भी स्कूल में पढ़े थे वहां हमें जरूर पढ़ाया गया था। हर्षिता कुछ आइडिया नहीं है कि कब तक क्लास है बेटा, जितने भी मुहावरे हैं वो कंप्लीट कराने हैं। मुझे लगता है अभी थोड़े बहुत और होंगे क्योंकि मैंने कोई नंबरिंग नहीं डाली थी बेटा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि होली की बात थी तो हमने सोचा कि यार अगर रंगों को भी नंबर से बांध दिया जाए तो फिर कुछ बात नहीं रहती है। आगे ना समझ बेटा, कल आपको कलर्स लगेंगे, अगर उनको नंबर से बांध दिया जाए कि आपको सिर्फ रेड कलर एक लगना है या ग्रीन दो लगने हैं, तो बेटा फिर होली का ना चार्म खत्म हो जाता है। ठीक, तो इसीलिए बेटा मैंने क्या किया, मैंने इसके नंबर नहीं डाले हैं, समझ गए, मैंने बेटा नंबर्स को हटा दिया है। तो रेड लेटर डे है क्योंकि होली खेल रहे हैं तो तब तक खेलो जब तक आप थक ना जाओ, समझ रहे हो ना। तो आ जाओ, हमने बात की रेड लेटर डे, वैसे शायद बहुत ज्यादा नहीं रहे होंगे, दस पंद्रह मिनट और हो सकती हैं, ठीक है। आ जाओ, 47 हो गए, देखो महेश कह रहे हैं तो इसका मतलब बेटा आसपास ही हम एंड के। तो हमने कहा a day that is memorable because of some important event. बेटा जिस दिन आपका CDS का रिजल्ट आया वो आपका थोड़ा सा रेड लेटर डे हुआ, लेकिन जब आप एसएसबी क्लियर करके लास्ट फाइनल पीरियड में जब आप बेटा हिस्सा लेंगे, that will be the red letter day of your life. आपकी जिंदगी का वो सबसे बड़ा दिन होगा, ऑस्पिशियस डे होगा। आपने कहा the day I graduated was a red letter day for my mum and she still talks about it today. बेटा वो रेड लेटर डे था किसके लिए, मेरी मदर के लिए। कब? जब बेटा मैंने अपनी ग्रेजुएशन क्लियर की थी, ठीक है।
ओके विजय आ जाओ बेटा, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपने कहा टू सी रेड, बेटा कैसे दिखना, लाल दिखना। To retract with uncontrollable rage against someone और समथिंग, ठीक है। हाँ बेटा रेड इन द फेस, चेहरा लाल पड़ जाना। टू सी रेड, तुम पूरे लाल पड़ गए, तो आदमी लाल पड़ जाता है गुस्से में। जब मैंने पूछा था कि गुस्से में आदमी कैसा हो जाता है, मैंने कहा काला पड़ जाता, तुमने कहा लाल होता है। इंग्लिश में बेटा ग्रीन भी लिखा गया था, तो अब हमने समझ लिया। हमने क्या कहा कि बेटा टू सी रेड का मतलब होता है to react with uncontrollable rage against someone और समथिंग। बेटा बिना मतलब इतने गुस्से में बाहर निकल आना कि आप खुद को कंट्रोल नहीं कर पाते हो। आपने कहा John saw red when he heard someone shouting at his mother. बेटा जॉन गुस्से में बिल्कुल लाल पड़ गया और अनकंट्रोल्ड हो गया जब उसे पता चला कि कोई उसकी मदर के ऊपर चल रहा है। तो ठीक है, तो ये कंडीशन बेटा मुझे लगता है किसी के साथ भी हो सकती है, नॉट ओनली जॉन, ठीक है। अगर कोई आपकी मदर के लिए कुछ कहता है तो आप एकदम जो गुस्से में निकलते हो उसको आप कह सकते हो टू सी रेड, ठीक है। बेटा रेड टेप और रेड टेपिज्म, ये जो वर्ड है ये आपने खूब पढ़ा होगा बेटा। रेड टेपिज्म, रेड टेप आपने वर्ड जरूर पढ़ा होगा, मुहावरा देखा होगा। तो आपने कहा the term used for bureaucrats delay. बेटा ब्यूरोक्रेटिक डिले होता है ऑफिशियल डिले। जैसे आप ये समझ लो कहीं जब बेटा एक्सप्लोजन होता है तो गवर्नमेंट उसके चारों तरफ ऐसे रेड कलर का टेप लगा देती है, ठीक है। तो ये क्या है बेटा, ये रेड टेप कहता है कि यू आर रिस्ट्रिक्टेड है, आपको यहाँ नहीं जाना है। लेकिन बेटा ऑफिशियल डिले होता रहता है, ब्यूरोक्रेटिक डिले होता है for excessive formalities and attention to rule and regulations often resulting in injustice और in ordinary city और टू द ऑर्डिनरी सिटीजन। अक्सर क्या होता है कि रेड टेपिज्म में फंसी हुई फाइलें बेटा इनजस्टिस की तरफ बढ़ जाती हैं, यानी कि लोगों को जस्टिस नहीं मिल पाता। तो आपने कहा I just want to start my own business, but the amount of red tape involved is so frustrating that it almost makes me want to give up. मतलब मैं चाहता हूं अपना बिजनेस शुरू करना, लेकिन जो ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज हैं, जो ऑफिस की फॉर्मेलिटीज हैं, ब्यूरोक्रेटिक जो फॉर्मेलिटीज हैं, ये इतनी ज्यादा हैं, ओके बेटा इतनी ज्यादा हैं कि इसका मतलब ये हो गया कि भाई मैं सोच रहा हूं कि मैं छोड़ ही दूं, अपना काम ना करूं, ठीक है। To see the red light, बेटा रेड लाइट रोकना देखना मतलब टू रिकॉग्नाइज अप्रोचिंग डेंजर, कि खतरा है आगे। The red light is referred to as a danger signal. आपने कहा the doctor warned me for so many years that I should stop smoking but I didn't listen. उसने कहा कि छोड़ दो, मैंने नहीं छोड़ी। When I had a minor heart attack last year, जब लास्ट ईयर मुझे हार्ट अटैक पड़ गया, I saw the red light, तब मुझे बेटा खतरे का आभास हुआ कि सचमुच में स्मोकिंग कितनी खतरनाक है। बिल्कुल सही बात है बेटा, जब तक हार्ट अटैक नहीं होता तब तक हमें पता ही नहीं चलता है कि कितनी खतरनाक है, ठीक है। तो हार्ट अटैक होने के वजह से मुझे पता चला कि सच में स्मोकिंग खतरनाक है। वैसे तो मैं मजाक ही समझता था कि खतरनाक नहीं है, ठीक है। आज जाओ बेटा नेक्स्ट बताते हैं। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है बच्चे पेंट द टाउन रेड। बेटा पेंट कर देना टाउन को कैसा, रेड पेंट कर देना। पेंट द टाउन रेड मतलब to got out of and have a really good time at a party. मतलब ऐसे समझ लो कि आज हम इतने खुश हैं कि आज पूरे शहर को लाल कर देंगे। तो आपने कहा बेटा क्या कि paint the town red, I have manage to get the baby sitter for this weekend, let's go and paint the town red. बच्चे हमें मैंने मैनेज कर दिया बेबी सिटर मेरे बच्चे को रखने के लिए for this weekend, let's go and paint the town red. अब चलते हैं बेटा पूरी मजे करने के लिए। जैसा आपने कहा कि होली के जो हॉलीडेज हैं मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ प्लान कर लिए हैं and we are going to paint the town red. अब हम पूरे शहर को, अपने पूरे गांव को बिल्कुल लाल कर देंगे। इसका मतलब ये हुआ कि अब हम पूरा चिल करने वाले हैं, पूरे मजे करने वाले हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है बेटा होली अच्छे से चढ़ चुकी होगी सिर पे, हर कलर के साथ कुछ बात समझ आ रही होगी। कल आप जब होली खेलेंगे तो सारे रंग आपके सामने होंगे। जब सारे रंग आपके सामने आएंगे तो नीले कलर के साथ आपको नीली वाली बातें समझ आ जाएंगी और लाल कलर के साथ आपको लाल वाली बातें समझ आ जाएंगी। तो होली का त्यौहार मन जाएगा और रंग आपको सारे याद हो जाएंगे और कहीं ना कहीं बेटा आपके नंबर भी बढ़ जाएंगे। ओके ओके आ जाओ बेटा नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमने कहा roll out the red carpet. बेटा रेड कारपेट को रोल आउट कर लेना। To greet a person with great respect and give them a big warm welcome. बेटा रोल आउट करना, खोल देना रेड कारपेट। आप ऐसे समझो, आपने कुछ मूवीज में देखा होगा ना, जैसे ही एक्ट्रेस आती है तो जो हीरो होता है ऐसे बेटा पूरा कारपेट खोल देता है रेड वाला कि आप इस पे कदम रखो, ठीक है। तो आप समझ आ रहा है कि उसको बेटा बहुत वार्म वेलकम यानी कि देना। आपने कहा When Barack Obama came to visit our school, we rolled out the red carpet for him. But भाई जब बराक ओबामा हमारे स्कूल देखने के लिए आए तो हमने लाल कारपेट को उनके लिए खोल दिया। इसका मतलब हमने उन्हें पूरी इज्जत दी, ठीक है ना। ऐसे याद है ना, हमें चाहिए फुल इज्जत। <laughs> याद आ रहा है बेटा, हमें चाहिए फुल इज्जत। तो बस अगर आपको फुल इज्जत चाहिए तो आपके लिए रेड कारपेट खोलना पड़ेगा, ठीक है। तो बस ये फुल इज्जत वाला कॉन्सेप्ट है, बस समझ जाओ। सब बच्चों की सफाई में आपका बहुत बड़ा हाथ होता है सफलता में, ठीक है बेटा। <laughs> Thank you, thank you, welcome बेटा, वेलकम, आ जाओ बेटा, बहुत अच्छे। रेड कारपेट ट्रीटमेंट बेटा सेम है ना, similar to the one above, the receive special और रॉयल ट्रीटमेंट टू बी रिसीव्ड। बेटा किसी को रेड कारपेट ट्रीटमेंट दे देना, यानी कि किसी को बेटा बहुत ट्रीटमेंट देना। My aunt always gives us the red carpet treatment when we go to visit her. जब भी हम उनके यहाँ जाते हैं तो वो हमें रेड कारपेट ट्रीटमेंट देती हैं, यानी कि हाँ बेटा डोनाल्ड ट्रंप के लिए भी आप कर सकते हो, बिल्कुल भैया। अब हमें चाहिए फुल इज्जत, है ना, अब हम वो गुड्डू भैया नहीं है, बिल्कुल सही बात है, समझ गए। अब हमें फुल इज्जत चाहिए, वो वाले गुड्डू भैया बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो अब जब भी आए रेड कारपेट खुला होना चाहिए, <laughs> ठीक है, बहुत अच्छे। अब याद रखोगे बेटा। नेक्स्ट आ जाओ, येलो बैलीड। देख रहे हो बेटा, अब आप सच बताओ, आपको लगता है ना कि भाई जिन्होंने पीपीटी बनाई है उन्होंने आप सबको समझाने के लिए कितनी मेहनत की है।
बेटा दिख रहा है ना मेहनत, मतलब ऐसा नहीं है भाई कि बस उठा के छाप दिया। भाई अगर होली का त्योहार है तो वो होली जैसा बनाने में उन्होंने अपनी पूरी जान लगा दी कि आप लोगों को मजा आ जाए, आपको होली होली जैसी लग जाए। तो देखो बेटा सब कुछ वैसे ही है। Someone who is seen as a coward और एक्सट्रीमली टिमिड, बेटा येलो बेलीड मतलब आदमी जब डर जाता है तो उसका चेहरा पीला पड़ जाता है, ठीक है। अगर बेटा पीला पड़ गया चेहरा तो इसका मतलब आप डर गए, और there is no point in asking him what to do, he is a yellow bellied coward and won't stand up for what is right. मतलब यार उससे मत पूछो, ये तो पहले से ही पीला पड़ा रहता है, यानी कि पहले से ही डरा हुआ है। आगे समझ बेटा, वो तो पहले से ही इतना डरा हुआ है, इससे क्या पूछ रहे हो, क्या सही क्या गलत है, तो इसे छोड़ दो, ठीक है। आ जाओ बेटा नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं आप बेटा चेज रेनबोज। अब इसमें रेनबोज में थोड़ा सा हम करते तो सबके अलग अलग कलर कर देते। बेटा रेनबो आपने चेज किया होगा ना बचपन में, याद करो, ऐसा कोई हो ही नहीं सकता है जिसने रेनबो चेज ना किया हो। आ, थैंक यू भाई, ठीक सुनो बेटा, आप सबने बेटा रेनबो जरूर चेज किया होगा, मतलब मेरी बात पूछो बेटा, मैंने भी चेज किया होगा। ऐसे लगता था घर के बिल्कुल पास में ही है, वहां तक चलते हैं बस गार्डन तक, वहीं रेनबो है। गार्डन में जाके पता चलता नहीं पिछले वालों का जो घर है उसके घर के पीछे बना, अच्छा वहां तक और चलते हैं। तो बेटा हम सबने रेनबो चेज किया होगा। तो रेनबो चेज करते थे तो मिलता क्या था, कुछ नहीं। तो आपने कहा when someone tries to get और achieve something that is difficult और इम्पॉसिबल, आप ऐसी कोशिश कर रहे हो बेटा जो मिल ही नहीं सकता, यानी कि आप रेनबो को चेज कर रहे हो। तो आपने कहा my brother doesn't think realistically, he will never get a decent job if he just chase rainbows all the time. बेटा उसे कभी भी अच्छी जॉब नहीं मिलेगी क्योंकि रीजनेबल सोचता ही नहीं है। देखो मिस्टी गोस्वामी ने रेनबो बना के भेजा है, क्या बात है बेटा। तो इसका मतलब ये हो गया बेटा चेज द रेनबोज का मतलब क्या हुआ कि आप बेटा ऐसी चीजों को चेज कर रहे हैं जो आपको कभी हाथ नहीं लगेंगी, ठीक है। पंकज कुमार कहते हैं बेटा क्या है ये, नहीं समझ आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका बेटा ऑफ कलर हो जाना। अब देखो बात सही है आ, बेटा ये है आपका लास्ट मुहावरा, आई थिंक सो, बिल्कुल बिल्कुल बेटा ये आपका लास्ट है, ऑफ कलर हो जाना, यानी कि यहां आपके सारे रंग उतार दिए जाते हैं, ठीक है बेटा, सारे के सारे रंग आपके उतार दिए जाते हैं इस लास्ट मुहावरे के साथ में। तो अब देखो आपको ऑफ कलर कर दिया गया है, when someone is not feeling their best, quite ill और अनईजी। बिल्कुल सही बात है बेटा। अब आप इतनी सारी होली खेल के अगर सारे रंग एक बार उतार दिए जाएं तो आप थोड़े से मतलब कैसे हो जाओगे, अनईजी साहब। क्या बात है, बड़ा दुख हो रहा है कि सेशन खत्म कैसे हो गया, अभी तो और रंगों में खेलना था, ठीक है बेटा। जब घर वाले, याद करो, शाम को पूरे दिन होली खेलते थे तो शाम को भी खेलते थे, ठीक है ना, तो घर वाले बुला लेते थे कि जल्दी से आ जाओ, खत्म हो गया। और हमारा क्या मन करता था, थोड़ा सा होली और खेल ले, यानी कि अगर घर वाले बुलाते थे रास्ते में तो हम क्या हो जाते थे, ऑफ कलर हो जाते थे। हमारा जो एक्साइटमेंट का कलर था ना वो उतर जाता था। तो it is your off colour, मतलब when someone is not feeling their best, quite ill और अनईजी, ठीक है, तो that is called off colour. तो आपने क्या कहा, He has been really off color for the past few days. I think he might have to take him to the doctor. बेटा आजकल वो ऑफ कलर फेस कर रहा है, इसका मतलब उसको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है। तो these are the batches we are providing you all. बच्चों आपको सेशन कैसा लगा और आप सबको, आपके परिवार को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहुत अच्छे से होली खेलेंगे। और गाइस सेशन कैसा लगा ये जरूर बता के जाएं। सेशन को लाइक और शेयर कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें and hit the bell icon, so बाकी सारे नोटिफिकेशन हम टाइम पे आपके पास पहुंचाते रहेंगे, जिससे आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then take care, bye bye, जय हिंद, have a great holidays ahead. अब मिलते हैं बेटा बुधवार को, वेंसडे सुबह आठ बजे वोकैब लैडर के साथ। तब तक के लिए enjoy yourself and play a safe Holi. Take care, bye bye, जय हिंद।
जय हिंद। क्या आप भी भारत माता की सेवा में अपनी सेवाएं देना चाहते हैं?
क्या आपका भी सपना है इंडियन डिफेंस सर्विसेज ज्वाइन करने का?
अब आपके कंधे पर सितारों की जिम्मेदारी है हमारी। Join online benchers defence now.
Join online venture defence now.
जय।